जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग delhi police head constable के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए स्टैटिक जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट सवालों को देखेंगे। साथ ही साथ इन सवालों से जुड़े संभावित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो delhi police head constable के एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सेशन को अधिक से अधिक शेयर करें, साथ ही साथ क्लास में सारे सवालों के आंसर अवश्य क्या करें। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। दुनिया को समय क्षेत्रों में बांटा गया है, समय क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है? The world is divided into time zones, what is the total number of time zones? आपको बताना है विश्व को कितने टाइम जोन्स में बांटा गया है। आप सभी को पता होगा कि विश्व को 24 टाइम जोन्स में बांटा गया है। विश्व को 24 समय जोनों में विभाजित किया गया है। इन समय जोनों को ग्रीनविच मीन टाइम व मानक समय में एक घंटे के अंतराल के आधार पर विभाजित किया गया है। आपको पता होगा भारत में साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर जो इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से गुजरती है, भारत का मानक समय माना गया है। और भारत का जो मानक समय होता है वह ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पांच घंटा आगे है। इसका मतलब है कि अगर ग्रीनविच में दोपहर का 12 बजेगा तो उस समय भारत में शाम का साढ़े पांच बजेगा, याद रखेंगे। तो भारत का जो मानक समय है वो ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पांच घंटा आगे है, यह भी आप याद रखेंगे। ठीक है, तो दुनिया को कितने समय जोन में बांटा गया है? तो दुनिया को 24 समय जोन में बांटा गया है, याद रखेंगे। Answer option number B. Class को एक बार शेयर कर दीजिएगा। जनसंख्या के आधार पर देशों और निर्भरताओं की सूची में भारत की रैंक है। आपको बताना है कि विश्व की जनसंख्या के आधार पर भारत कितने नंबर पे है। तो सिंपल सा सवाल है, आप सभी जानते हैं कि भारत जो है जनसंख्या के मामले में विश्व में दूसरे नंबर पे है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका सही आंसर होगा। आपको पता होगा विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है, याद है? ये इंपॉर्टेंट है, तो याद रखना है विश्व की कुल जनसंख्या का, विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5% निवास करता है कहां? भारत में। ठीक है, तो विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5% जनसंख्या कहां निवास करता है? तो आपको याद रखना है कि विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5% जनसंख्या भारत में निवास करती है। याद रहेगा, विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5% जनसंख्या जो है ये भारत में निवास करता है। ठीक है, तो विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5% जनसंख्या भारत में निवास करती है, याद रखिएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है। इसके अलावा आपको पता होगा कि सर्वाधिक जनसंख्या वाला भारत में पूछेगा सर्वाधिक जनसंख्या वाला दो जिला कौन कौन सा है, तो महाराष्ट्र का थाने जिला जो है सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल का एक उत्तरी 24 परगना है जिला, ठीक है, तो उत्तरी 24 परगना जिला पश्चिम बंगाल में है, यहाँ पे भी बहुत ज्यादा जनसंख्या है। तो अगर आपसे पूछे सर्वाधिक जनसंख्या वाला दो जिला, तो महाराष्ट्र का थाने और पश्चिम बंगाल का उत्तरी 24 परगना याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे 2011 जनगणना आयुक्त कौन थे, 2011 जनगणना आयुक्त कौन थे, 2011 जनगणना आयुक्त कौन थे? सी चंद्रमौली। याद रखना है 2011 जनगणना आयुक्त कौन थे? सी डॉक्टर सी चंद्रमौली 2011 जनगणना आयुक्त थे, याद रखना है। और 2011 जनगणना का शुभंकर क्या था आपको पता है? तो 2011 जनगणना का शुभंकर था प्रगणक शिक्षिका, और इसका आदर्श वाक्य था हमारी जनगणना हमारा भविष्य। 2011 जनगणना आयुक्त सी चंद्रमौली, 2011 जनगणना का आदर्श वाक्य था आवर सेंसस आवर फ्यूचर, याद रखिएगा, ठीक है। और भारत में विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5% जनसंख्या निवास करती है, याद रखेंगे। अगर आपसे पूछे न्यूनतम आबादी वाला क्षेत्र कौन सा है, भारत का न्यूनतम आबादी वाला क्षेत्र कौन सा है, न्यूनतम आबादी वाला क्षेत्र कौन सा है, तो आपको याद रखना है दिबांग घाटी। न्यूनतम आबादी वाला क्षेत्र कौन सा है? दिबांग घाटी। ये कहां पे है? अरुणाचल प्रदेश में है दिबांग घाटी। तो याद रखना है न्यूनतम आबादी वाला क्षेत्र कौन सा है? दिबांग घाटी जो है न्यूनतम आबादी वाला क्षेत्र है, ठीक है। दिबांग घाटी न्यूनतम आबादी वाला क्षेत्र है, अरुणाचल प्रदेश में है दिबांग घाटी, याद रखेंगे, ठीक है। तो सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। क्लास को एक बार शेयर कर दीजिएगा। 2017-18 के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश है? ठीक है, तो लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर देश कौन सा है आपको बताना है। तो आंसर करेंगे लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर देश कौन सा है, तो सही आंसर क्या होगा? भारत। ठीक है, वर्तमान में भी भारत जो है दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश है और ये 2018 में भी भारत था। तो याद रखना है दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश भारत है। तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। अब यहां से इंपॉर्टेंट सवाल बनता है, अगर आपसे पूछे विश्व में सबसे अधिक चावल का उत्पादन कौन सा देश करता है, ठीक है, तो पहले तो आपको एक देश के बारे में याद रखना है, कम समय में जल्दी याद होगा। चीन जो है चावल के उत्पादन में अग्रणी है। याद रखना है कि चावल का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? चीन में। गेहूं का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? चीन में। कपास का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? चीन में। समझ में आ रहा है? मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? चीन में। मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? चीन में। इसको आप याद रखिएगा। चाय का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? चीन में। ठीक है, तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? चीन में, ठीक है। तो इस ये सब आपको याद रखना। आलू का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? चीन में। प्याज का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? चीन में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि चावल, गेहूं, कपास, मूंगफली, चाय, आलू और तंबाकू के उत्पादन में चीन जो है नंबर वन है। समझ में आया? तो अगर आपसे पूछेगा कि चावल के उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है, उत्पादन का बात किया जा रहा है, चावल के उत्पादन, चावल का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? तो चावल का उत्पादन सबसे अधिक चीन में होता है। गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन चीन में होता है, कपास का सर्वाधिक उत्पादन चीन में, मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन चीन में, ठीक है, चाय का सर्वाधिक उत्पादन चीन में, आलू, प्याज और तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन चीन में होता है, याद रखेंगे, ठीक है। और अगर चावल के उत्पादन में भारत का स्थान, तो चावल के उत्पादन में भारत दूसरे नंबर पे है, गेहूं के उत्पादन में भारत दूसरे नंबर पे है, कपास के उत्पादन में भारत दूसरे नंबर पे है, समझ में आया, मूंगफली के उत्पादन में भारत दूसरे नंबर पे है, चाय के उत्पादन में भारत दूसरे नंबर पे है, प्याज, प्याज के उत्पादन में बताइए भारत कितने नंबर पे है? तो प्याज के उत्पादन में भी भारत दूसरे नंबर पे है। आलू, आलू के उत्पादन में, आलू के उत्पादन में भी भारत दूसरे नंबर पे है। तंबाकू, तंबाकू के उत्पादन में भारत नहीं है दूसरे नंबर पे, तंबाकू के उत्पादन में दूसरा देश है, ठीक है, ब्राजील है, अभी भारत तीन नंबर में है। यानी हम इस ट्रिक से क्या याद रख सकते हैं कि देखिए यहाँ पे कि चीन जो है चावल, गेहूं, कपास, मूंगफली, चाय, प्याज, आलू के उत्पादन में नंबर वन है और इन सब उत्पादन में भारत जो है नंबर टू है, ठीक है। तो ये आप आराम से याद रख सकते हैं कि चावल, गेहूं, कपास, मूंगफली, चाय, प्याज, आलू के उत्पादन में चीन नंबर वन है और भारत नंबर टू है। तंबाकू के उत्पादन में चीन नंबर वन है अभी और भारत जो है तंबाकू के उत्पादन में वर्तमान में तीन नंबर में है, ठीक है। एक बार चेक कर लीजिएगा, वैसे भारत जो है तंबाकू के उत्पादन में तीन नंबर में होगा शायद, ठीक है। तो बाकी यहां से आप याद रख सकते हैं, ये जो है चीन जो है इन सब क्षेत्रों में आगे है, अग्रणी है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछेगा जूट का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है, तो बता दीजिए जूट का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो आप जानते हैं जूट का सर्वाधिक उत्पादन भारत में होता है, ठीक है। तो जूट का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? भारत में। याद रखना है, जूट का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? भारत में होता है। दलहन का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? भारत में। मसाला का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? भारत में। केला का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? भारत में, याद रखिएगा, ठीक है। और रेशम के उत्पादन में भी चीन जो है नंबर वन है, रेशम का उत्पादन में भी चीन जो है नंबर वन है, याद रखेंगे, ठीक है। तो विश्व में सबसे अधिक दुग्ध का उत्पादन कहाँ होता है? भारत में, याद रखिएगा, विश्व में सबसे अधिक दुग्ध का उत्पादन भारत में होता है। गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? ब्राजील में। याद रखना है कि सबसे अधिक गन्ना का उत्पादन कहाँ होता है? ब्राजील में। अगर आपसे पूछे कॉफी या कहवा का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है, तो कॉफी का सर्वाधिक उत्पादन याद रखना है ब्राजील में। कॉफी का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? ब्राजील में, ठीक है। तो ये भी याद रखना है, गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन ब्राजील, कॉफी का सर्वाधिक उत्पादन ब्राजील, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। तो दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश कौन सा है? भारत, याद रखिएगा। क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें और क्लास का लाभ उठा सकें।
बिटकॉइन क्या है? आपको बताना है बिटकॉइन क्या है। सिंपल सा सवाल है, सभी को पता होगा बिटकॉइन क्या है, तो आंसर करेंगे बिटकॉइन क्या है। बिटकॉइन क्या है? तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी जो है आपका सही आंसर हो जाएगा, a form of digital currency. Digital मुद्रा का एक रूप है बिटकॉइन। तो याद रखना है बिटकॉइन क्या है, तो बिटकॉइन जो है डिजिटल करेंसी का एक फॉर्म है, डिजिटल मुद्रा का एक रूप है बिटकॉइन, याद रखना है। किस वर्ष भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? आंसर करेंगे किस वर्ष भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। ठीक है, तो किस वर्ष भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था आपको बताना है। ठीक है, तो आप आंसर करें किस वर्ष भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। ठीक है, तो आपको पता होगा उन्नीस सौ उनहत्तर, याद रखना है उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी से ही मान बुकर पुरस्कार दिया जा रहा है, आपको याद होगा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी से ही दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया जा रहा है। तो अगर आपसे पूछेगा दादा साहेब फाल्के अवार्ड कब से दिया जा रहा है, ठीक है, दादा साहब फाल्के अवार्ड, तो याद रखना है कि दादा साहब फाल्के अवार्ड भी 1969 से दिया जा रहा है। ठीक है, तो दादा साहब फाल्के अवार्ड 1969, मान बुकर अवार्ड 1969, याद रखना है दोनों। इसके अलावा आपको पता होगा नील आर्मस्ट्रांग चांद पे गए थे, तो नील आर्मस्ट्रांग चांद पे कब गए थे, तो ये भी याद रखना है 1969। ठीक है, नील आर्मस्ट्रांग चांद पर गए थे। तो इंपॉर्टेंट सवाल बनेगा, रिलेट करके याद रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल बन जाएगा, चांद पर गए थे। तो अगर आपसे पूछेगा नील आर्मस्ट्रांग चांद पर कब गए, तो याद रखना है कि नील आर्मस्ट्रांग 1969 में चांद पर गए थे। मान बुकर पुरस्कार भी 1969 से दिया जा रहा है और दादा साहब फाल्के अवार्ड भी 1969 से शुरू हुआ है। इसके अलावा 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो हुआ था 1969 में हुआ था। इसके अलावा इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार पहली बार कब मिला था, तो इसको भी आप लिख सकते हैं कि इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार, इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार शुरू कब हुआ था, तो इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार 1969 में पहली बार दिया गया था। तो इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार पहली बार कब दिया गया, 1969 में दिया गया, याद रखेंगे। अब इस सवाल को देखते हैं, पूछा है किस वर्ष भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, तो याद रखना है 19 जुलाई, 19 जुलाई 1969, 19 जुलाई 1969 को 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण। ठीक है, 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण। पूछेगा कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण, तो 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। ठीक है, तो 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को, याद रखेंगे। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट सवाल बनता है कि छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो आपको याद रखना 15 अप्रैल 1980, 15 अप्रैल 1980 को फिर से छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। 15 अप्रैल 1980 को छह अन्य अनुसूचित बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो 15 अप्रैल 1980 को छह बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था, तो इस चीज को भी आप याद रखेंगे, छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण। ठीक है, तो 15 अप्रैल 1980 को छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। आप अच्छे राइटिंग से लिखेंगे या याद रखिएगा, ठीक है। 15 अप्रैल 1980 को छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, इस चीज को भी आप याद रखिएगा। बाकी आपको यहां से क्या क्या याद रखना है ये समझ में आ गया आंसर। अब देखिए आपसे पूछेगा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब हुआ था, अगर पता है तो बताएं इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब हुआ था। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब हुआ था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना 1921 ईस्वी में हुआ था। याद रखना है कि 1921 ईस्वी में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना हुआ था, ठीक है। और इसको आराम से आप रिलेट करके भी याद रख सकते हैं। 1921 में कौन सा विद्रोह हुआ था आपको पता है? मोपला विद्रोह हुआ था 1921 में। मोपला विद्रोह केरल में हुआ था 1921 में, तो यहां से याद कर सकते हैं। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया 1921 ईस्वी में स्थापित हुआ है, याद रखेंगे। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो आरबीआई का स्थापना कब हुआ है आपको पता है? आरबीआई का स्थापना कब हुआ है? 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई का स्थापना हुआ है, तो ये भी याद रखना है। आरबीआई का स्थापना कब हुआ? आरबीआई का स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुआ है। आरबीआई का स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुआ है, ठीक है। भारतीय स्टेट बैंक, भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई बोल सकते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। एसबीआई का स्थापना कब हुआ है? तो याद रखना 1 जुलाई, 1 जुलाई को हम लोग एसबीआई स्थापना दिवस भी मनाते हैं, आपको पता होगा। तो 1 जुलाई 1955, 1 जुलाई 1955 को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना हुआ है। तो याद रखना है, अगर आपसे पूछे भारतीय स्टेट बैंक का गठन कब हुआ तो 1 जुलाई 1955 को भारतीय स्टेट बैंक का गठन हुआ है, ठीक है। एलआईसी, एलआईसी का फुल फॉर्म क्या होता है आपको पता है? भारतीय जीवन बीमा निगम, तो एलआईसी, ठीक है। तो एलआईसी का बोलेगा स्थापना कब हुआ था आपको पता है? तो एलआईसी का जो स्थापना हुआ था 1956 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। एलआईसी का स्थापना 1956 ईस्वी में हुआ है। तो भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना 1956 ईस्वी में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ पे है? मुंबई में है। तो याद रखना है एलआईसी का हेडक्वार्टर मुंबई में है और एलआईसी का स्थापना जो है 1956 ईस्वी में हुआ है, ठीक है। नाबार्ड आपको पता होगा, नाबार्ड से भी सवाल पूछता है बहुत, नाबार्ड, तो नाबार्ड का स्थापना कब हुआ है आप बता दीजिए। नाबार्ड का स्थापना कब हुआ है ना, और नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय कृषि तथा ग्रामीण विकास बैंक। और यह करता क्या है? तो देश में कृषि एवं ग्रामीण विकास हेतु वित्त उपलब्ध कराने वाली शीर्ष संस्था है नाबार्ड। नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में है, याद रखेंगे। तो नाबार्ड का हेडक्वार्टर अगर आपसे पूछ दे तो याद रखना है नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में है, ठीक है। नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और नाबार्ड का जो गठन हुआ था या जो स्थापना हुआ था शिवरमन समिति की सिफारिश पर, तो ये आप याद रखिएगा शिवरमन समिति, शिवरमन समिति की सिफारिश पर, ठीक है। शिवरमन समिति की सिफारिश पर नाबार्ड की स्थापना की गई थी। शिवरमन समिति की सिफारिश पर लिख लीजिएगा अच्छे से कि शिवरमन समिति की सिफारिश पर नाबार्ड की स्थापना की गई थी। नाबार्ड का हेडक्वार्टर मुंबई में है। नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है? तो याद रखना है नाबार्ड का फुल फॉर्म राष्ट्रीय कृषि तथा ग्रामीण विकास बैंक है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, इंपॉर्टेंट सवाल था, इसको भी आप याद रख लीजिएगा।
तो 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था 1969 में। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष, किस वर्ष में हुई थी? आंसर करेंगे in which year Reserve Bank of India was established. Reserve Bank of India किस वर्ष स्थापित किया गया? तो आप सभी जानते हैं कि 1 अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। तो अगर आपसे पूछे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 1 अप्रैल 1935, 1 अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना हुआ। अगर आपसे पूछेगा आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, तो 14 साल के बाद आरबीआई का राष्ट्रीयकरण होता है। ठीक है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गठन पूछेगा तो 1 अप्रैल 1935, लेकिन अगर राष्ट्रीयकरण पूछेगा तो 14 साल के बाद यानी उन्नीस सौ उनचास में होता है राष्ट्रीयकरण। 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण होता है। तो दोनों डेट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना, रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी, जबकि रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, याद रखेंगे। और रिजर्व बैंक जो है भारत का केंद्रीय बैंक है। रिजर्व बैंक का हेडक्वार्टर पहले कहाँ था और अभी कहाँ था, तो याद रखना है। ये दोनों सवाल पूछता है, पुराना हेडक्वार्टर और वर्तमान हेडक्वार्टर कौन सा है। तो पुराना हेडक्वार्टर था Kolkata, Reserve Bank of India का पुराना हेडक्वार्टर कोलकाता था। वर्तमान में हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो वर्तमान हेडक्वार्टर मुंबई में। ठीक है, वर्तमान हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये याद रखना है, मुंबई में है वर्तमान हेडक्वार्टर। तो आरबीआई का पुराना हेडक्वार्टर कोलकाता, आरबीआई का वर्तमान हेडक्वार्टर मुंबई, याद रखिएगा। और आरबीआई का काम क्या है? तो भारत में मौद्रिक एवं साख नीति जो है आरबीआई के द्वारा तैयार की जाती है, लागू की जाती है, याद रखेंगे। अगर आपसे पूछे आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे, आरबीआई के पहले गवर्नर, आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर कौन थे, तो आपको याद रखना है आरबीआई के पहले गवर्नर थे सर ओसबॉर्न स्मिथ। कौन थे? Sir Osborne Smith. RBI के पहले गवर्नर थे सर ओसबॉर्न स्मिथ, आप याद रखिएगा। ठीक है, तो आरबीआई के पहले गवर्नर थे सर ओसबॉर्न स्मिथ। ठीक है, आरबीआई के पहले गवर्नर थे सर ओसबॉर्न स्मिथ, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर, आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर, तो क्या आंसर होंगे बताएंगे? आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर। ठीक है, आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो याद रखना आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर थे सी डी देशमुख। कौन थे? याद रखना आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? C D Deshmukh. और आरबीआई के पहले गवर्नर बोलेगा तो आरबीआई के पहले गवर्नर थे सर ओसबॉर्न स्मिथ। ठीक है, तो आरबीआई के पहले गवर्नर सर ओसबॉर्न स्मिथ थे, आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख थे, याद रखेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है। और हिल्टन यंग आयोग की सिफारिश पर आरबीआई का स्थापना हुआ था, आरबीआई का गठन हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुआ था, याद रखिएगा। तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए और लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज क्लास को लाइक कर दीजिए।
केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल नहीं है। आंसर करेंगे not included in the development expenditure of the central government. इनमें से क्या ऐसा क्षेत्र, कौन सा ऐसा क्षेत्र है जो केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल नहीं है, डेवलपमेंट के खर्चों में शामिल नहीं किया गया है? Option number A defence expenditure, option number B expenditure on economic service, आर्थिक सेवाओं पर विकास व्यय। देखिए आर्थिक सेवा पर जो विकास व्यय किया जाएगा इसको विकास व्यय में शामिल किया जाता है। अगला option expenditure on social and community service, सामाजिक और सामुदायिक सेवाओं पर व्यय, साम, सामाजिक और सामुदायिक सेवाओं पर जो खर्च किया जाता है इसको भी विकास व्यय में शामिल किया जाता है। राज्यों के लिए जो अनुदान दिया जाता है उसको भी विकास व्यय में शामिल किया जाता है। लेकिन जो डिफेंस एक्सपेंडिचर है, रक्षा के क्षेत्र में जो खर्च किया जाता है उसको विकास व्यय में शामिल नहीं किया जाता है। समझ में आया? तो याद रखिएगा कि रक्षा के क्षेत्र में जितने भी पैसे खर्च किए जाते हैं सरकार के द्वारा, वह केंद्र सरकार के डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर में शामिल नहीं किया जाता है, विकास व्यय में शामिल नहीं किया जाता है। ठीक है, तो आपका यहां से आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ए याद रखना है। याद रखना है कि डिफेंस एक्सपेंडिचर को डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर के रूप में हम लोग शामिल नहीं कर सकते हैं। केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल किया जाता है आर्थिक सेवाओं पर व्यय, सामाजिक और सामुदायिक सेवाओं पर व्यय, इसके अलावा राज्यों के लिए अनुदान। ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ए, केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल नहीं है डिफेंस एक्सपेंडिचर। क्वेश्चन आसान है। ठीक है, अगला सवाल, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्य थी? आपको बताना इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर करेंगे भारतीय संविधान में कुल कितनी महिला सदस्य थी। ठीक है, तो याद रखना है भारतीय संविधान सभा में कुल पंद्रह महिला सदस्य थी। ठीक है, तो याद रखना है कंस्टिट्यूएंट असेंबली में कुल महिलाओं की संख्या कितनी थी? पंद्रह थी। तो संविधान सभा में कुल पंद्रह महिलाएं थी। याद रखना है कि संविधान सभा में कुल पंद्रह महिलाएं थी। तो आंसर ऑप्शन नंबर सी, संविधान सभा में कुल पंद्रह महिलाएं थी, याद रखना है। अगर आपसे पूछे संविधान सभा का पहला बैठक कब हुआ था, ठीक है, अगर नाम पूछेगा तो नाम पंद्रह तो आप याद नहीं रख पाइएगा, कुछ इंपॉर्टेंट नाम याद रख सकते हैं कि संविधान सभा में जो पंद्रह महिलाएं शामिल थी उनमें कुछ इंपॉर्टेंट महिलाएं जैसे राजकुमारी अमृता कौर, सुचेता कृपलानी, सरोजनी नायडू, हंसा मेहता, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नाम है उनको आप याद रख लीजिएगा कि संविधान सभा में कुल पंद्रह महिलाएं थी, जिनमें से सुचेता कृपलानी, विजया लक्ष्मी पंडित, राजकुमारी अमृता कौर, ठीक है, पूर्णिमा बनर्जी, हंसा मेहता, ठीक है, इतना आप याद रख लीजिएगा। अगर आपसे पूछे संविधान सभा का पहला बैठक कब हुआ था, तो आप बताएंगे संविधान सभा का पहला बैठक कब हुआ था।
ठीक है, संविधान सभा का पहला बैठक कब हुआ था, कितने तारीख को हुआ था? तो संविधान सभा का पहला बैठक आप जानते हैं 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। याद रखना है, संविधान सभा का पहला बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुआ था, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। तो याद रखना है कि संविधान सभा का पहला बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुआ था, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। ठीक है, अगर पूछे सेकंड बैठक कब हुआ था तो 11 दिसंबर 1946। 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का दूसरा बैठक हुआ था और 11 दिसंबर 1946 को ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। तो ये भी सवाल बहुत पूछता है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। अगर आपसे पूछे संविधान सभा का उपाध्यक्ष किसको बनाया गया था, अध्यक्ष तो आप जानते हैं, अध्यक्ष तो आप जानते हैं कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अस्थायी अध्यक्ष बने थे, लेकिन अगर आपसे पूछे उपाध्यक्ष, ठीक है, ठीक है, फर्स्ट उपाध्यक्ष कौन थे? एच सी मुखर्जी। तो संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन बने थे? एच सी मुखर्जी को याद रखना है। ठीक है, एच सी मुखर्जी को संविधान सभा का उपाध्यक्ष बनाया गया था, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे, संवैधानिक सलाहकार कौन थे, तो बी एन राव। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, संवैधानिक सलाहकार कौन थे, तो याद रखना है संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे बी एन राव। ठीक है, तो ये सब सवाल आपको याद रखना है कि संविधान सभा का पहला बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुआ, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया और उसी दिन एच सी मुखर्जी को उपाध्यक्ष चुना गया और बी एन राव को संवैधानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। फिर एक डेट और बहुत इंपॉर्टेंट है, 13 दिसंबर 1946। आपको पता होगा 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था। तो आपसे पूछता है उद्देश्य प्रस्ताव कब पेश किया गया, तो उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा में पेश किया गया था, याद रखेंगे। ठीक है, समझ में आ गया? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है एग्जाम में, तो इसको आपको याद रखना होगा। तो संविधान सभा में कुल 15 महिलाएं थी, याद रखिएगा। ठीक है, अगर नाम लिखना है तो आपको बता ही दिए, राजकुमारी अमृता कौर, रेणुका राय, सरोजनी नायडू, सुचेता कृपलानी, विजयलक्ष्मी पंडित, ठीक है, हंसा मेहता, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। भारतीय संविधान अपने नागरिकों को डैश की समानता का वचन देता है। आंसर करेंगे the Indian constitution promises equality to its citizens. भारतीय संविधान अपने नागरिकों को किस चीज की समानता का वचन देता है? ठीक है, तो आंसर पता है तो आंसर करेंगे, भारतीय संविधान अपने नागरिकों को किस चीज की समानता का अधिकार देता है या वचन देता है, बोल सकते हैं हम लोग।
ठीक है, तो भारतीय संविधान अपने नागरिकों को किस चीज की समानता का वचन देता है? तो आंसर होगा स्टेटस एंड अपॉर्चुनिटी। ठीक है, आंसर क्या होगा? Status and opportunity. तो हमारा जो संविधान है हमारे नागरिकों को स्टेटस और अपॉर्चुनिटी यानी हैसियत और अवसर की समानता देता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका सही आंसर होगा, याद रखिएगा। अगला सवाल, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किसके एक भाग के रूप में उल्लेखित है? बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है, पता है तो आंसर करेंगे। Provisions relating to promotion of international peace and security are mentioned are mentioned as a part of which of the following in the Indian Constitution. अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित प्रावधान किस भाग में शामिल किया गया है? ठीक है, तो आंसर करेंगे, आंसर करें अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित प्रावधान को किस भाग में रखा गया है? तो आप सभी जानते हैं आंसर क्या होगा, डीपीएसपी। डीपीएसपी मतलब राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने का जो प्रयास है ये किस अनुच्छेद में है? तो याद रखना आर्टिकल, कौन सा आर्टिकल? इक्यावन। याद रखना अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित प्रावधान का उल्लेख है। और आपको पता है आर्टिकल इक्यावन किसके तहत आता है? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के तहत अनुच्छेद इक्यावन आता है। समझ में आया? तो याद रखिएगा कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के अभिवृद्धि से संबंधित प्रावधान है और अनुच्छेद इक्यावन जो है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत आता है। अब यहां से जो इंपॉर्टेंट सवाल बनेगा, आपसे पूछेगा कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत यानी डीपीएसपी कहां से लिया गया है? तो आपको याद रखना है ये जो डीपीएसपी है आयरलैंड से लिया गया। कहां से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया। याद रखना है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व डीपीएसपी आयरलैंड से लिया गया है। किस भाग में है? आपको बताना है कि डीपीएसपी किस भाग में है। डीपीएसपी आयरलैंड से लिया गया है, डीपीएसपी किस भाग में है? ठीक है, तो बताएं। तो याद रखना है कि डीपीएसपी भाग चार में है। कहां पे है? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख जो है भाग चार में है। अनुच्छेद कहां से कहां तक है? तो आपको बताना अनुच्छेद 36 से इक्यावन। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, अनुच्छेद 36 से इक्यावन। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का उल्लेख भाग चार में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक किया गया है और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं, याद रखेंगे। और आपको यह भी याद रखना है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता है, यानी इसे वैधानिक शक्ति प्राप्त नहीं है, याद रखेंगे। ठीक है, समझ में आ गया? तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है जो आप लिख लीजिए, जो एग्जाम में पूछ सकता है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण आर्टिकल। जैसे आपसे पूछता है एक सवाल कि आर्टिकल 40 में क्या है, तो ग्राम पंचायत का गठन। आपसे पूछेगा ग्राम पंचायत का गठन किस अनुच्छेद के तहत होता है, तो ग्राम पंचायत का गठन आर्टिकल 40 में है, ग्राम पंचायत का गठन। याद रखना है, ग्राम पंचायत का गठन अनुच्छेद 40 के तहत किया जाता है। अनुच्छेद 44 आपको पता है नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता अनुच्छेद 44 में है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे आपसे पूछे आर्टिकल 48 में क्या है, तो आर्टिकल 48 में है कृषि एवं पशुपालन का संगठन। याद रखिएगा आर्टिकल 48 में क्या है, कृषि एवं पशुपालन का संगठन। आर्टिकल 48 का क में क्या है, पर्यावरण संरक्षण। याद रखना है आर्टिकल 48 क में क्या है, पर्यावरण संरक्षण और वन्य जीवों का रक्षा। ठीक है, पर्यावरण संरक्षण, तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल अगर आपसे पूछे पर्यावरण संरक्षण का उल्लेख किस अनुच्छेद में है, तो 48 क, अनुच्छेद 48 क में पर्यावरण संरक्षण और वन्य जीवों की सुरक्षा का प्रावधान है, याद रखिएगा। और अनुच्छेद 48 में कृषि एवं पशुपालन के संगठन के बारे में बताया गया है। और इंपॉर्टेंट जो है आर्टिकल 50 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपसे पूछेगा संविधान का कौन सा अनुच्छेद कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग करता है, तो याद रखना है कार्यपालिका और न्यायपालिका में अंतर करता है अनुच्छेद 50। कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग करता है कौन सा अनुच्छेद, तो याद रखना है कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग करता है अनुच्छेद 50। ठीक है, याद रहेगा कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 50 कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग करता है। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। तो समझ में आ गया कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित प्रावधान आर्टिकल 51 में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के तहत है। ठीक है, और मौलिक अधिकार के बारे में आपको पता है, मौलिक अधिकार भाग 3 में है। अगर मौलिक अधिकार से पूछे तो मौलिक अधिकार भाग 3 में है, और कहां से कहां तक है आर्टिकल, तो याद रखना है मौलिक अधिकार जो है अनुच्छेद 12 से 35 तक है। तो याद रखना है आर्टिकल 12 से 35 तक, आर्टिकल 12 से 35 तक मौलिक अधिकार का वर्णन है। याद रखना है अनुच्छेद 12 से 35 तक मौलिक अधिकार का वर्णन है। मौलिक अधिकार भाग 3 में है। ठीक है, ये आप याद रखिएगा। और मौलिक कर्तव्य आप जानते हैं कि मौलिक कर्त-, अच्छा मौलिक अधिकार कहां से लिया गया है? मौलिक अधिकार अमेरिका से लिया गया है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड से लिए गए हैं। मौलिक कर्तव्य रूस से लिया गया है। ठीक है, तो इस चीज को भी आप याद रख लीजिएगा, मौलिक अधिकार अमेरिका से, ठीक है, डीपीएसपी आयरलैंड से, आयरलैंड से आप अच्छे से लिख लीजिएगा। और मौलिक कर्तव्य कहां से लिया गया है? रूस से लिया गया है, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए तो अगला सवाल देखते हैं, क्योंकि बहुत सारा सवाल देखना है। तो प्लीज आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे कि क्लास को आप लोग सपोर्ट करें। निम्नलिखित में से कौन सी समिति ने मूल कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित करने का सुझाव दिया? आपको बताना है कौन सा ऐसा समिति है जिसकी सिफारिश पर संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया। तो पहला बात तो यहां से यह याद रखना है कि मूल संविधान में संविधान में जीरो मौलिक कर्तव्य था। अगर आपसे पूछेगा मूल संविधान में कितना मौलिक कर्तव्य था, तो याद रखना है कि मूल संविधान में जीरो मौलिक कर्तव्य था। कितना मौलिक कर्तव्य था? मूल संविधान में जीरो मौलिक कर्तव्य था। इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है एग्जाम में और हम लोग गलती करते हैं। ठीक है, तो इसलिए आपको याद रखना है मूल संविधान में जीरो मौलिक कर्तव्य था। लेकिन क्या होता है, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर, याद रखिएगा मूल संविधान में जीरो मौलिक कर्तव्य थे, सरदार सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर एक आ, मतलब सुझाव दिया गया और मौलिक कर्तव्य को शामिल किया गया। तो याद रखना है कि मूल कर्तव्य को किन की अनुशंसा पर जोड़ा गया, तो याद रखेंगे कि मूल संविधान में जीरो मौलिक कर्तव्य थे, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है। अब जो इंपॉर्टेंट सवाल बनेगा नीचे देखेंगे, ठीक है, पूछेगा मौलिक कर्तव्य, ध्यान दीजिएगा, मौलिक कर्तव्य कब जोड़ा गया आपसे पूछेगा। हम लोग ये समझ गए कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर जोड़ा गया। कौन सा संशोधन, तो याद रखना है सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर बयालीसवां संशोधन हुआ था। कौन सा? बयालीसवां संशोधन। तो याद रखना है बयालीसवां संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, पता होगा क्योंकि बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत बहुत सारा चेंजिंग हुआ था। तो याद रखना है बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। तो याद रखना है बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा, बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में कितना मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया, तो यह भी याद रखना है दस मौलिक कर्तव्य को। कितना? दस मौलिक कर्तव्य। समझ में आया? वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य है, लेकिन तभी दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, दस मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया। तो ये सारा चीज आपको याद रखना है अच्छा से। आपसे पूछेगा कि मौलिक कर्तव्य को कब जोड़ा गया, तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, याद रखेगा। मूल संविधान में कितना मौलिक कर्तव्य था? मूल संविधान में जीरो मौलिक कर्तव्य था। वर्तमान में कितना मौलिक कर्तव्य है? वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य है, याद रखिएगा। और मौलिक कर्तव्य को भाग चार का क में रखा गया है, मौलिक कर्तव्य को भाग चार का क में रखा गया। तो पूछे मौलिक कर्तव्य किस भाग में है, तो माफी चाहेंगे गलती से मिट गया। मौलिक कर्तव्य पूछेगा तो याद रखना है मौलिक कर्तव्य भाग चार का क में है, ठीक है, मौलिक कर्तव्य भाग चार का क में है। और आर्टिकल अगर आपसे पूछे तो आर्टिकल क्या बताइएगा आप? मौलिक कर्तव्य भाग चार का क में है, ठीक है। और अनुच्छेद पूछे तो अनुच्छेद इक्यावन क में है, ठीक है, आर्टिकल इक्यावन क में है। तो याद रखना है कि मौलिक कर्तव्य भाग चार का क में है और अनुच्छेद इक्यावन क में वर्णन वर्णन किया गया है, ठीक है, समझ में आया। तो मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य नहीं थे। 1975 ईस्वी में तभी प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, और 1975 में इंदिरा गांधी के समय में आपातकाल लगाया गया था और तभी सरदार स्वर्ण सिंह समिति की स्थापना हुई थी। और सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में भाग चार में, भाग चार के बाद भाग चार का क में, याद रखना है मौलिक कर्तव्य भाग चार का क में है, ठीक है, तो भाग चार का क में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया अनुच्छेद इक्यावन क के तहत और दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य है। छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा 2002 ईस्वी में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया और मौलिक कर्तव्य जो है रूस के संविधान से लिया गया है, याद रखेंगे, ठीक है। तो इतना सवाल यहां से इंपॉर्टेंट है जो पूछता है। तो यहां पे आपका आंसर हो गया सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। क्लास को एक बार शेयर कर दीजिएगा।
अगला सवाल, भारत विश्व का विशालतम लोकतांत्रिक प्रजातंत्र है, इसकी प्रथम लोकसभा कब आयोजित हुई थी? आपको बताना पहला लोकसभा कब आयोजित हुआ था। ठीक है, अच्छा सवाल है, आपको बताना पहला लोकसभा कब आयोजित हुआ था। ठीक है, तो आंसर क्या होगा? तेरह मई उन्नीस सौ बावन। याद रखना है तेरह मई उन्नीस सौ बावन को पहला लोकसभा आयोजित हुआ था। तो आपका आंसर क्या हो गया? पहला लोकसभा कब आयोजित हुई थी? तो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को पहला लोकसभा आयोजित हुआ था, याद रखेंगे। आप सभी को पता है कि लोकसभा जो है संसद का निम्न सदन है। याद रखना है कि लोकसभा संसद का निम्न सदन है। लोकसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो लोकसभा में अधिकतम पांच सौ बावन सदस्य हो सकता है। ठीक है, अगर आपसे पूछेगा किस राज्य में कितना लोकसभा सीट है, तो सबसे अधिक लोकसभा सीट कहां पे है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में कितना लोकसभा सीट है? तो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक अस्सी लोकसभा सीट है। महाराष्ट्र में कितना लोकसभा सीट है आपको बताना, महाराष्ट्र में कितना लोकसभा सीट है? तो महाराष्ट्र में अड़तालीस लोकसभा सीट है। वेस्ट बंगाल में कितना लोकसभा सीट है? तो याद रखना है वेस्ट बंगाल में बयालीस लोकसभा सीट है। बिहार में कितना लोकसभा सीट है? तो बिहार में चालीस लोकसभा सीट है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, तो याद रखना है सबसे अधिक लोकसभा सीट वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, अस्सी लोकसभा सीट है। महाराष्ट्र अड़तालीस लोकसभा सीट है, वेस्ट बंगाल बयालीस लोकसभा सीट है, बिहार चालीस लोकसभा सीट है, तमिलनाडु उनतालीस लोकसभा सीट है। ये भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, सवाल पूछता है। ठीक है, और आपको पता है कि लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल पांच साल होता है। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल पांच साल होता है और लोकसभा का सदस्य बनने के लिए मिनिमम पच्चीस साल होना चाहिए। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए मिनिमम पच्चीस वर्ष होना चाहिए। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए तीस साल होना चाहिए। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल बनने के लिए पैंतीस वर्ष मिनिमम होना चाहिए। तो अगर आपसे पूछे कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए, तो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए मिनिमम पच्चीस साल होना चाहिए। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए मिनिमम तीस साल होना चाहिए। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल बनने के लिए मिनिमम पैंतीस साल होना चाहिए, याद रखिएगा। और लोकसभा का कार्यकाल पांच साल होता है, लेकिन आपको यह भी पता है कि लोकसभा को समय से पहले भंग किया जा सकता है क्योंकि लोकसभा एक अस्थायी सदन है। ठीक है, तो याद रखना है कि लोकसभा का अधिकतम कार्यकाल यानी जनरली लोकसभा का जो कार्यकाल होता है वो पांच साल होता है, लेकिन राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा को समय से पहले भी भंग किया जा सकता है, याद रखिएगा, क्योंकि लोकसभा जो है अस्थायी सदन है। आया समझ में? और लोकसभा का संयुक्त अधिवेशन आपको पता है किसके द्वारा बुलाया जाता है, तो याद रखिएगा संविधान के अनुच्छेद एक सौ आठ के अनुसार संसद के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है। राष्ट्रपति के द्वारा संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है अनुच्छेद एक सौ आठ के अनुसार। और अगर आपसे पूछेगा संसद का संयुक्त अधिवेशन का अध्यक्षता कौन करता है, तो आपको पता होगा कि संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा स्पीकर करते हैं अनुच्छेद एक सौ अठारह के अनुसार। सारा आपको पढ़ा चुके हैं, अगर आप रेगुलर तैयारी कर रहे हैं तो आपको याद होगा, कहीं भी आप अगर रेगुलर पढ़े होंगे तो आपको पता होगा। तो याद रखना है कि अनुच्छेद एक सौ आठ के तहत राष्ट्रपति जी के द्वारा संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है और अनुच्छेद एक सौ अठारह के तहत लोकसभा अध्यक्ष जो है वह संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं। ठीक है, तो यहां आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा कि पहला लोकसभा कब आयोजित किया गया था, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को पहला लोकसभा आयोजित किया गया था। क्लास को प्लीज एक बार शेयर कीजिएगा।
पीडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? आंसर करेंगे पीडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? तो आप सभी को आंसर बताना है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर, बताएं आंसर करें ऑप्शन नंबर ए। याद रखेंगे बोन डिजीज, ठीक है, तो अस्थि रोग के अध्ययन से संबंधित है पीडियाट्रिक्स, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे पीडियाट्रिक्स क्या है तो याद रखना है बोन डिजीज से संबंधित अध्ययन को पीडियाट्रिक्स कहा जाता है, ठीक है। तो पीडियाट्रिक्स में अस्थि रोग के अध्ययन किए जाते हैं, तो आपका आंसर हो गया हो गया पीडियाट्रिक्स अस्थि रोग से, अस्थि रोग के अध्ययन से संबंधित है, बोन डिजीज के अध्ययन से संबंधित है पीडियाट्रिक्स, याद रखिएगा। विलिय लिटमस विलयन एक बैगनी रंग का रंजक होता है। पहला तो यहाँ पे आपको यही समझ में आ गया कि लिटमस जो होता है ये बैगनी रंग का रंजक होता है, ठीक है। पूछता है एग्जाम में कि लिटमस किस कलर का रंजक होता है, तो लिटमस विलयन एक बैगनी रंग का रंजक होता है जिससे जिसे कहां से प्राप्त किया जाता है, यानी पूछ रहा है कि लिटमस विलयन जो है एक बैगनी रंग का रंजक होता है, लिटमस को कहां से प्राप्त किया जाता है? तो सभी को पता होगा लिटमस को कहां से प्राप्त किया जाता है, तो लाइकन से प्राप्त किया जाता है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। याद रखना है लिटमस विलयन एक बैगनी रंग का रंजक होता है, लिटमस को लाइकन से प्राप्त किया जाता है। लिटमस विलयन एक बैगनी रंग का रंजक होता है, लिटमस को लाइकन से प्राप्त किया जाता है, याद रखेंगे। और आपको पता है लाइकेन जो है थैलोफाइटा प्रकार की वनस्पति का वनस्पति से जुड़ा है। लाइकेन क्या होता है तो आपको याद रखना है फंजाई और एल्गी का मिश्रण होता है, मतलब दोनों से मिलकर बनता है, फंजाई और एल्गी से मिलकर बनता है। याद रखना है कि फंजाई और एल्गी से मिलकर बनता है, से मिलकर बनता है, ठीक है। तो याद रखना है कि लिटमस विलयन एक बैगनी रंजक होता है जिसको हम लोग लाइकेन से प्राप्त करते हैं। लाइकन कवक और शैवाल दोनों से मिलकर बनता है। लाइकेन में कवक तथा शैवाल का संबंध परस्पर सहजीवी होता है, याद रखिएगा। कवक जो होता है आप जानते हैं कि कवक जो होता है वो जल, खनिज लवण, विटामिन आदि शैवाल को देता है और शैवाल प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा कार्बोहाइड्रेट का निर्माण कर कवक को देता है। क्योंकि आप जानते हैं कवक जो होता है, कवक मतलब फंजाई जो होता है, इस ये जो होता है खुद से खाना नहीं बना सकता है। कवक जो होता है प्रकाश संश्लेषण नहीं करता है। तो जब कवक प्रकाश संश्लेषण नहीं करेगा, ठीक है, और शैवाल क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण करता है, तो दोनों मिलजुल के काम करते हैं। कवक क्या करता है, जल, खनिज लवण, विटामिन आदि शैवाल को देता है और शैवाल फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया करता है और उसके बाद कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है, उसके बाद दोनों इस्तेमाल करते हैं। तो आपको याद रखना है कि फंजाई और एल्गी मिलकर लाइकेन का निर्माण करते हैं और इन दोनों के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, ठीक है। और आप जानते हैं कि अगर आपसे पूछेगा कि लाइकेन के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो लाइकेन के अध्ययन को लाइकेनोलॉजी कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपको पता होगा एक सवाल और यहां से पूछता है कि इनमें से कौन ऐसा है जो वायु प्रदूषण को बताता है, ठीक है। तो लाइकेन जो होता है ना, ये एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर के रूप में इस्तेमाल होता है। तो याद रखना है लाइकेन एयर पॉल्यूशन ठीक है, एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर के रूप में इस्तेमाल होता है, एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर। तो अगर आपसे पूछेगा एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर के रूप में किसका इस्तेमाल होता है, तो लाइकेन का उपयोग एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर के रूप में होता है। तो जहां एयर पॉल्यूशन ज्यादा होगा वहां पर लाइकेन नहीं उगेगा। समझ में आया? तो आपको याद रखना है एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है या कौन होता है, तो याद रखना लाइकेन जो है वायु प्रदूषक के संकेतक होते हैं। जहां पर वायु प्रदूषण अधिक होगा वहां पर लाइकेन नहीं उगेगा। समझ में आया? तो ये चीज याद रखना है, वायु प्रदूषण ज्यादा होने पर नहीं उगता है, वायु प्रदूषण ज्यादा रहने पर लाइकेन नहीं उगता है। ठीक है, तो जिस भी स्थान पर वायु प्रदूषण ज्यादा होगा वहां पर लाइकेन नहीं उगेगा। समझ में आया? तो इसलिए यहां से पता चल जाता है। तो याद रखना है वायु प्रदूषण ज्यादा रहने पर लाइकेन नहीं उगता है। लाइकेन जो है एयर पोल्यूशन इंडिकेटर के रूप में इस्तेमाल होता है, याद रखेंगे। और आपसे पूछेगा प्रयोगशाला में प्रयुक्त होने वाली लिटमस पेपर की कौन से लाइकेन से प्राप्त होता है, तो याद रखना है कि आपको याद रखना है रोसेला लाइकेन। ठीक है, तो याद रखना है प्रयोगशाला में प्रयुक्त होने वाली लिटमस पेपर रोसेला लाइकेन से प्राप्त होता है। अगर नाम पूछ दे कि लिटमस विलयन जो है एक बैगनी रंग का रंजक है, ये किस प्रकार के लाइकेन से प्राप्त होता है, तो रोसेला लाइकेन से प्राप्त होता है। समझ में आया? रोसेला लाइकेन से प्राप्त होता है। ठीक है, तो जैसा क्वेश्चन पूछे वैसा आपको आंसर करना है। तो अगर आपसे पूछे कि लिटमस विलयन किस प्रकार के लाइकेन से प्राप्त होता है, तो याद रखना है कि लिटमस विलयन रोसेला वायरस से, सॉरी रोसेला लाइकेन से प्राप्त होता है। तो लिटमस विलयन एक बैगनी रंग का रंजक होता है, लिटमस विलयन एक बैगनी रंग का रंजक होता है। ठीक है, और लिटमस विलयन को किससे प्राप्त किया जाता है, तो लिटमस विलयन को रोसेला लाइकेन से प्राप्त किया जाता है, याद रखेंगे। ठीक है, तो यहां पे आपका आंसर हो गया लिटमस विलयन एक बैगनी रंग का रंजक है जिसे लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। तो क्लास को प्लीज एक बार शेयर कर दीजिए आप लोग, ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें। निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया द्वारा जल तरल अवस्था से गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाता है? सिंपल सा सवाल है, बताना है by which of the following processes does water change from liquid state to gaseous state. कौन सा ऐसा प्रक्रिया है जिसके द्वारा जल लिक्विड स्टेट स्टेट से गैसीय स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है? सिंपल सा सवाल है, वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन, तो आंसर हो जाएगा एवापोरेशन और ट्रांसपीरेशन। तो आपका सही आंसर होगा वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, तो जल जो है तरल अवस्था से गैसीय अवस्था में परिवर्तित होता है वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया के द्वारा। अगला सवाल, which instrument is used to measure the depth of the ocean. आपसे पूछ रहा है सागर की गहराई, समुद्र की गहराई मापने के लिए। सभी को पता है समुद्र की गहराई मापने के लिए फैदोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, है ना। तो याद रखना है कि समुद्र की गहराई मापने के लिए फैदोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होगा।
बार किसकी इकाई है? बताना है what is the unit of bar, bar किसकी इकाई है? तो अच्छा सवाल है, पूछता है कि what is the unit of bar, bar किसका इकाई है? तो आप जानते हैं, तो आंसर करेंगे बार किसकी इकाई है। ठीक है, तो सही आंसर होगा वायुमंडलीय दाब। याद रखना है कि वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? बार होता है। ठीक है, तो याद रखना है वायुमंडलीय दाब को किससे मापा जाता है? बार से मापा जाता है। ठीक है, समझ में आ गया? तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। याद रखिएगा वायुमंडलीय दाब को बार से मापा जाता है। अब आपसे पूछेगा कि वायुमंडलीय दाब होता क्या है, तो याद रखना है सामान्यतः वायुमंडलीय दाब वह दाब होता है जो पारे के छिहत्तर सेंटीमीटर लंबे कॉलम के द्वारा जीरो डिग्री सेल्सियस पर 45 डिग्री अक्षांश पर समुद्र तल पर लगाया जाता है। ठीक है, लेकिन ये ज्यादातर डेफिनेशन तो नहीं पूछता है आपसे, इससे रिलेटेड सवाल ऐसे पूछ सकता है कि दाब का फॉर्मूला क्या होता है। तो आप बताइए दाब का फॉर्मूला क्या होता है, प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है। तो सभी को पता होगा प्रेशर बराबर होता है फोर्स बाय एरिया। ठीक है, तो प्रेशर बराबर होता है फोर्स बाय एरिया। याद रखना है किसी सतह के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहा जाता है। ये पूछ सकता है कि दाब का परिभाषा आप बताइए, तो किसी सतह के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहा जाता है। दाब बराबर होता है फोर्स बटे एरिया, याद रखेंगे। और दाब का एसआई मात्रक अगर आपसे पूछे तो आप यहीं से निकाल सकते हैं कि दाब का एसआई मात्रक क्या होता है। बताएँ दाब का एसआई मात्रक क्या होता है, तो बल का क्या होता है, एफ का क्या होता है आपको पता है न्यूटन, और एरिया का क्या होता है मीटर स्क्वायर। तो तो याद रखना है कि दाब का ऐसा मात्रक क्या हो गया, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। समझ में आया? याद रखना है किसी सतह के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहा जाता है। दाब बराबर होता है फोर्स बाय एरिया, और दाब का ऐसा मात्रक होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, याद रखेंगे। ठीक है, और दाब को किससे मापा जाता है पता है आपको, तो बता दीजिएगा किससे मापा जाता है। अब देखिए दाब का ऐसा मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर हुआ, और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को पास्कल भी कहा जाता है। तो एग्जाम में हो सकता है पास्कल भी लिखा रहे, तो आपको याद रखना है कि दाब का ऐसा मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, जिसे पास्कल भी कहा जाता है। ठीक है, और दाब क्या होता है, अदिश राशि होता है। इस चीज को भी याद रखिएगा कि दाब एक अदिश राशि है। ठीक है, तो बार से क्या होता है, वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है। और अगर आपसे पूछे वायुमंडलीय दाब का ऐसा मात्रक क्या होता है, बार, और पूछे एक बार का मान कितना होता है, एक बार बराबर क्या होता है, तो दस पे पावर पांच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। समझ में आया, एक बार बराबर हो गया दस पे पावर, पावर पांच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, याद रखिएगा। समझ में आया, एक बार बराबर दस पे पावर पांच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर याद रखेंगे। वायुमंडलीय दाब दस पे पावर पांच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर अर्थात एक बार के बराबर होता है। तो अगर आपसे पूछे वायुमंडलीय दबाव कितना होता है, तो वायुमंडलीय दबाव जो होता है एक बार होता है, या फिर वायुमंडलीय दबाव दस पे पावर पांच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है। एग्जाम में पूछ सकता है ना कि वायुमंडलीय दबाव कित-, कितने के बराबर होता है, तो वायुमंडलीय दाब एक बार के बराबर होगा, या फिर वायुमंडलीय दबाव जो है दस पे पावर पांच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। और सभी को पता है कि पृथ्वी की सतह से ऊपर जाएंगे हम तो वायुमंडलीय दाब क्या होता है, कम होता है। ठीक है, पहाड़ों पर खाना बनाने में कठिनाई होता है, क्यों? क्योंकि जितना ऊपर जाते हैं उतना वायुदाब कम होता है। तो याद रखना है पहाड़ों पर खाना बनाने में कठिनाई होती है क्योंकि ऊपर क्या होता है, वायुदाब कम होता है।
वायुयान में बैठे यात्री के फाउंटेन पेन से स्याही गिरने लगता है क्योंकि वायुदाब कम होता है, ठीक है, पता होगा। और वायुदाब को बैरोमीटर से मापा जाता है, तो याद रखना है कि वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर से मापा जाता है। बैरोमीटर की खोज ई टोरेसेली के द्वारा की गई थी। और आपको पता होगा बैरोमीटर से मौसम संबंधी पूर्वानुमान भी लगाया जाता है। जैसे बैरोमीटर का पाठ्यांक अगर एकाएक नीचे गिरेगा तो आंधी आने की संभावना होगी, बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे नीचे गिरेगा तो वर्षा होने की संभावना होती है, और बैरोमीटर का पाठ्यांक जब धीरे धीरे ऊपर चढ़ता है तो उससे मौसम साफ होने की संभावना होती है। समझ में आया? तो बैरोमीटर का पाठ्यांक जब धीरे धीरे ऊपर चढ़ेगा तो मौसम साफ होने की संभावना, बैरोमीटर का पाठ्यांक जब धीरे धीरे नीचे गिरेगा तो वर्षा होने की संभावना, बैरोमीटर का पाठ्यांक जब अचानक नीचे गिरे तो आंधी तूफान आने की संभावना। सारा याद रखना है, ये सब आपसे पूछ सकता है। तो बार किसका इकाई है? वायुमंडलीय दाब का इकाई है, याद रखिएगा। तो आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज क्लास को सपोर्ट कर दीजिए, लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए। अगला सवाल, वित्तीय आपात कितने समय के लिए लागू की जा सकती है? आंसर करेंगे for how much time financial emergency can be proclaimed. वित्तीय आपातकाल कितने समय के लिए लगाया जा सकता है, लागू किया जा सकता है? ठीक है, तो देखिए यहां पे आपको याद रखना है आर्टिकल 360 में वित्तीय आपातकाल का प्रावधान है। आर्टिकल 360 में वित्तीय आपातकाल का प्रावधान है और अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा तब की जाती है जब उनको लगता है कि ऐसा स्थिति आ चुका है जब भारत के वित्तीय स्थायित्व या साख को खतरा है। और इसमें याद रखना है कि वित्तीय आपातकाल का कोई टाइम फिक्स नहीं है, यह अनिश्चित काल है इसका, ठीक है। तो याद रखना है कि राष्ट्रपति वित्तीय आपातकाल की घोषणा को किसी भी समय वापस ले सकते हैं और इनका जो अधिकतम समय सीमा है ये निर्धारित नहीं किया गया है, ठीक है। तो याद रखना है कि वित्तीय आपातकाल का घोषणा अनुच्छेद 360 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। वित्तीय आपातकाल की घोषणा जो की जाती है उसमें कोई भी समय सीमा का निर्धारित नहीं किया गया है, यानी एक बार यदि इसे संसद के दोनों सदनों से मंजूरी प्राप्त हो जाए तो वित्तीय आपातकाल निश्चित काल के लिए नहीं, अनिश्चित काल के लिए प्रभावी होता है जब तक इसको वापस नहीं ले लिया जाए। तो याद रखना है वित्तीय आपातकाल अनुच्छेद 360 में डिस्कस किया गया है। अनुच्छेद 360 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा वित्तीय आपातकाल लगाया जाता है। वित्तीय आपातकाल का कोई समय फिक्स नहीं है, इसका कोई अधिकतम सीमा फिक्स नहीं है, यानी ये जो है अनिश्चित काल के लिए लगाया जाता है। तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा। समझ में आया? तो वित्तीय आपातकाल का कोई अधिकतम सीमा नहीं होता है। आपको पता है भारत में तीन प्रकार का आपातकाल लग सकता है। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत, अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत नेशनल इमरजेंसी लगता है। तो याद रखना अनुच्छेद तीन सौ बावन में नेशनल इमरजेंसी का प्रावधान है।
अनुच्छेद 356 में राष्ट्रपति शासन का प्रावधान है। अनुच्छेद 356 के तहत राष्ट्रपति शासन का प्रावधान है। आप जानते हैं कि राष्ट्रपति शासन राज्यों में लगता है। अनुच्छेद 356 के तहत राष्ट्रपति शासन का प्रावधान है, राष्ट्रपति शासन राज्यों में लगता है। और अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपातकाल का प्रावधान है, फाइनेंशियल इमरजेंसी का प्रावधान है। समझ में आया? तो याद रखना आर्टिकल तीन सौ बावन में नेशनल इमरजेंसी है, आर्टिकल 356 में राष्ट्रपति शासन का उल्लेख है और आर्टिकल 360 में फाइनेंशियल इमरजेंसी वित्तीय आपातकाल का प्रावधान है। ठीक है, भारत में जीरो बार वित्तीय आपातकाल लगा है। अगर आपसे पूछे भारत में कितनी बार वित्तीय आपातकाल या आर्टिकल 360 लगा है, तो भारत में एक भी बार वित्तीय आपातकाल या अनुच्छेद 360 नहीं लगा है। ठीक है, अगर आपसे पूछे नेशनल इमरजेंसी भारत में कितना बार लगा है, तो याद रखना है कि नेशनल इमरजेंसी जो है भारत में तीन बार लगा है। ठीक है, पहली बार कब लगा है, तो ऐसे आपसे पूछेगा फर्स्ट नेशनल इमरजेंसी कब लगा है, तो आप बताएंगे भारत में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल कब लगा है। तो आपको पता होगा भारत में पहली बार आपातकाल लगा था भारत चीन युद्ध के समय उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। लेकिन आप ईयर याद रखिए, फिलहाल याद रखना है भारत में पहली बार जो राष्ट्रीय आपातकाल लगा था आर्टिकल तीन सौ बावन, ये क्या है नेशनल इमरजेंसी मतलब आर्टिकल तीन सौ बावन। तो अगर आपसे पूछे भारत में पहली बार आर्टिकल तीन सौ बावन कब लगा, तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में लगा था, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को लगा था। ठीक है, भारत चीन युद्ध के समय। डेट लिख देते हैं, चलिए लिख देते हैं हम। तो फर्स्ट नेशनल इमरजेंसी पूछे तो आपको याद रखना है, तब तक आप कमेंट कर दीजिए। बाकी और भी जो नेशनल इमरजेंसी तीन बार टोटल लगा है तो आपको बताना है। 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को पहली बार नेशनल इमरजेंसी लगा था, राष्ट्रीय आपातकाल लगा था। ठीक है, आर्टिकल तीन सौ बावन जिसे कहा जाता है। ठीक है, दूसरा नेशनल इमरजेंसी कब लगा था, तो आपको पता होगा उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में दूसरा राष्ट्रीय आपातकाल लगा था। उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में ही बांग्लादेश आजाद हुआ था। उन्नीस सौ इकहत्तर में ही भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। उन्नीस सौ इकहत्तर में ही इंदिरा गांधी को भारत रत्न पुरस्कार मिला था। और उन्नीस सौ इकहत्तर में ही और भी बहुत सारा सवाल बनता है, उन्नीस सौ इकहत्तर में ही कल्पकम परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना हुई थी। ठीक है, तो दूसरा नेशनल इमरजेंसी क्यों लगा था आपको पता है, तो याद रखना है दूसरी बार आपातकाल की घोषणा 3 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को की गई थी पाकिस्तान से युद्ध के समय बाह्य आक्रमण के आधार पर। ठीक है, तो बाह्य आक्रमण के आधार पर दूसरा आपातकाल लगा था 3 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को भारत पाकिस्तान युद्ध के कारण। ठीक है, और पहला आपातकाल याद रखना है भारत चीन युद्ध के समय लगा था। और तीसरा जो आपातकाल है थर्ड नेशनल इमरजेंसी, तो भारत में अभी तक तीन बार नेशनल इमरजेंसी लगा है। और तीसरा नेशनल इमरजेंसी आपको पता है 1975 में लगा था, 26 जून 1975 को इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी। तो याद रखना है 26 जून 1975 को भारत में तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल लगा था। समझ में आया? तो भारत में तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल कब लगा? तो भारत में तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल 26 जून 1975 को लगा था, याद रखिएगा। इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी तीसरे आपातकाल के दौरान और राष्ट्रपति थे फखरुद्दीन अली अहमद। तो यह भी पूछता है कि जब तीसरा राष्ट्रीय आपातकाल लगा उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? इंदिरा गांधी। राष्ट्रपति कौन थी? फखरुद राष्ट्रपति कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद। समझ में आया? तो भारत में तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल लगा है, याद रखिएगा।
ठीक है, और वित्तीय आपातकाल एक भी बार नहीं लगा है, याद रखेंगे। तो क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। यहां पे आपका आंसर होगा वित्तीय आपातकाल का कोई अधिकतम अवधि नहीं होता है, इसे अनिश्चित काल के लिए लगाया जाता है। आर्टिकल 360 में वित्तीय आपातकाल का प्रावधान है। ठीक है, तो क्लास को प्लीज एक बार लाइक कर दीजिए आप लोग। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा नहीं लेते हैं? आपको बताना है इनमें से कौन राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। आप जानते हैं कि राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है अनुच्छेद चौवन के तहत होता है। जानते हैं आप लोग कि राष्ट्रपति का चुनाव जो होता है अनुच्छेद चौवन के तहत होता है। राष्ट्रपति का चुनाव जो है अनुच्छेद चौवन में डिस्कस किया गया है। और राष्ट्रपति के चुनाव में संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, तो दोनों सदन के चुने हुए सदस्य भाग लेते हैं। इसके अलावा विधानसभा, राज्य का जो विधानसभा होता है उसके निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। समझ में आया? तो याद रखना है कि राष्ट्रपति का चुनाव जो होता है अनुच्छेद चौवन के तहत होता है। राष्ट्रपति के चुनाव में दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और केंद्रीय और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। यानी केवल और केवल निर्वाचित सदस्य जो होता है या चुना हुआ सदस्य जो होता है यही भाग लेता है राष्ट्रपति के चुनाव में। देख रहे हैं आप, केवल चुना हुआ सदस्य जो होगा, निर्वाचित सदस्य जो होगा वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेता है। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा है कि राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं, तो आपका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। समझ में आया? पूछा था कि राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा नहीं लेते हैं, तो विधानसभा के नामांकित किए गए सदस्य जो है राष्ट्रपति चुनाव में हिस्सा नहीं लेते हैं, तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। तो राष्ट्रपति के चुनाव में कौन कौन भाग लेंगे? तो याद रखना है अनुच्छेद चौवन के तहत राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है। जनता प्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति के निर्वाचन में भागीदार नहीं होती है। राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, याद रखेंगे। ठीक है, और राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देते हैं, यह भी याद रखिएगा। चलिए क्लास को प्लीज एक बार सपोर्ट कर दीजिएगा। बाबर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया? सभी को पता है बाबर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया, तो फटाफट आंसर करेंगे कि बाबर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया। ठीक है, तो 1526 ईस्वी यहां पे आपका सही आंसर होगा। पूछा है बाबर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया, तो आंसर करेंगे बाबर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है, तो याद रखना है आपका आंसर हो गया 1526 ईस्वी। ठीक है, 1526 ईस्वी में बाबर ने भारत पर आक्रमण किया था। आपको पता होगा 1526 ईस्वी में 1526 ईस्वी में पानीपत का पहला युद्ध हुआ था। 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का पहला युद्ध हुआ था, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। ठीक है, तो पानीपत का पहला युद्ध के बाद ही भारत में मुगल वंश की स्थापना हुई थी, सभी को पता होगा। तो याद रखना है बाबर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया, तो 1526 ईस्वी याद रखना है। ठीक है, आपका आंसर होगा। और 1530 में बाबर की मृत्यु हो जाती है, आपको पता है 1530 में बाबर की मृत्यु हो जाती है, याद रखेंगे।
ठीक है, और अगर आपसे पूछे पहला आक्रमण कब किया था बाबर ने भारत पर, तो अगर आपसे पूछे बाबर ने पहला आक्रमण कब किया, तो आपको याद रखना है बाबर ने भारत पर 1519 ईस्वी में पहला अभियान चालू किया था यूसुफजई जाति के विरुद्ध। ठीक है, समझ में आया? तो ये भी चीज आप याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे पानीपत का युद्ध कब हुआ था, पानीपत का युद्ध, पानीपत का पहला युद्ध, तो डेट के साथ आपको याद रखना है पानीपत का पहला युद्ध हुआ था 21 अप्रैल 1526, 21 अप्रैल 1526 को हुआ था पानीपत का पहला युद्ध, जिसमें इब्राहिम लोदी की हार हुई थी। खानवा का युद्ध हुआ था 17 मार्च 1527 को। खानवा की खानवा के युद्ध में बाबर ने राणा सांगा को हराया था। चंदेरी का युद्ध हुआ था 29 जनवरी 1528 को। चंदेरी के युद्ध में मेदिनी राय को हराया था बाबर ने। घाघरा का युद्ध हुआ था 6 मई 1529 को। घाघरा के युद्ध में बाबर ने अफगानों को हराया था। तो इस चीज को भी याद रखना है। और बाबर को कलंदर की उपाधि दी गई थी, याद रखिएगा। तो सही आंसर यहाँ पे 1526 याद रखेंगे। ठीक है, अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी धातु हड़प्पन सभ्यता में नहीं पाई गई थी? आंसर करना है इनमें से कौन सा धातु जो है हड़प्पन सभ्यता में नहीं पाई गई थी। सिंपल सा सवाल है। आप जानते हैं कि सही आंसर क्या होगा? लोहा। यहां पे आंसर क्या होगा? हड़प्पन सभ्यता में नहीं पाई गई थी कौन सा धातु? तो लोहा जो है हड़प्पन सभ्यता में नहीं पाया गया था। लोहा जो है वैदिक काल में पाया गया था, वैदिक काल में लोहा जो है, वैदिक काल में लोहा का ज्ञान होता है आदमी को, आदमी को जो है लोहा का ज्ञान वैदिक काल में होता है। और इन सब का ज्ञान व्यक्ति को बोल सकते हैं कि हड़प्पन काल में ही हो गया था। ठीक है, इन सब का ज्ञान हड़प्पन काल में हो गया था, लेकिन लोहा का ज्ञान आदमी को वैदिक काल में होता है। वैदिक आर्यों की सभ्यता ग्रामीण थी, वैदिक काल में आर्यों की सभ्यता ग्रामीण थी, जबकि सैंधव सभ्यता नगरीय थी, आपको पता होगा। वैदिक काल के लोग जो है सोना, चांदी, ताम्र, लोहा से परिचित थे, लेकिन जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग लोग थे या जो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे उनको लोहा के बारे में जानकारी नहीं था। ठीक है, तो इस चीज को भी आपको याद रखना होगा, पूछता है एग्जाम में। तो यहां पे आपका आंसर हो गया कौन सा धातु हड़प्पन सभ्यता में नहीं पाई गई थी? आयरन, याद रखेंगे। लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? सभी को पता होगा लाल किला का निर्माण किसने कराया था, तो फटाफट आंसर करेंगे लाल किला का निर्माण किसने कराया था। तो आप जानते हैं कि शाहजहां, याद रखना है कि लाल किला का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है लाल किला, याद रखना है लाल किला लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। और लाल किले में रंग महल, रंग महल, हीरा महल, नौबत खाना, दीवाने आम, दीवाने खास, ये सब भी कुछ महत्वपूर्ण इमारत है। तो लाल किला का निर्माण शाहजहां के द्वारा करवाया गया था, याद रखिएगा। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन को घुमा दे, आपसे पूछे लाल किला के भीतर मोती मस्जिद किसने बनाया, तो अब आप आंसर करेंगे लाल किला के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया, लाल किला के अंदर मोती मस्जिद। ठीक है, तो याद रखना है लाल किला के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब के द्वारा करवाया गया। समझ में आया? अगर आपसे सिर्फ लाल किला पूछेगा तो लाल किला का निर्माण शाहजहां के द्वारा करवाया गया था। ठीक है, लेकिन अगर आपसे पूछे लाल किला के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण किसने किया, तो लाल किला के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब के द्वारा किया गया था। ठीक है, बाकी ताजमहल के बारे में आप जानते हैं, ताजमहल का निर्माण शाहजहां के द्वारा करवाया गया। ताजमहल जो है आगरा में यमुना नदी के किनारे है, याद रखेंगे। और ताजमहल जो है क्यों बनाया गया था, तो याद रखना है कि शाहजहां ने अपने प्रिय बेगम मुमताज महल या अंजुमंद बानो बेगम की याद में बनाया था ताजमहल, ठीक है। तो शाहजहां ने अपनी प्रिय बेगम मुमताज महल या अंजुमंद बानो बेगम की याद में ताजमहल का निर्माण करवाया था और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज के द्वारा भी ताजमहल को शामिल किया गया विश्व विरासत स्थल में, याद रखिएगा। और ताजमहल का डिजाइन उस्ताद अहमद लाहौरी के द्वारा दिया गया था। तो ताजमहल का डिजाइन किसने दिया, तो उस्ताद अहमद लाहौरी ने ताजमहल का डिजाइन दिया था, याद रखेंगे, ठीक है। और ताजमहल यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल होने वाला भारत का पहला स्मारक है, आपको पता होगा। अगर आपसे पूछेगा कि विश्व विरासत स्थल में शामिल होने वाला पहला भारत का स्मारक कौन सा है, तो याद रखिएगा ताजमहल यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल होने वाला पहला स्मारक है। उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में ताजमहल को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है, ठीक है। तो सवाल और भी है, इसलिए फटाफट आपको बता रहे हैं ताकि रिवीजन हो जाए। लाल किला का निर्माण शाहजहां के द्वारा, याद रखिएगा। तो क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। किसके शासनकाल में ह्वेन सांग भारत आए थे? तो आप सभी को पता होगा ह्वेन सांग हर्षवर्धन के काल में भारत आए थे। तो याद रखना है ह्वेन सांग किसके काल में भारत आए थे, तो ह्वेन सांग हर्षवर्धन के काल में भारत आए थे। आपसे पूछेगा ह्वेन सांग की यात्रा वृत्तांत का नाम क्या है, आपको पता होगा सी यू की। ह्वेन सांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आए थे और ह्वेन सांग ने सी यू की पुस्तक की रचना की थी। तो अगर आपसे पूछे सी यू की पुस्तक की रचना किसके द्वारा की गई, तो आप याद रखिएगा सी यू की पुस्तक की रचना ह्वेन सांग के द्वारा की गई थी और ह्वेन सांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आए थे, ठीक है। तो ह्वेन सांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आए थे, उनके द्वारा सी यू की रचित किया गया है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछेगा फाहियान भारत कब आए थे, तो आप जानते हैं फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में भारत आए थे। याद, याद रखना है फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में भारत आए थे। फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में भारत आए थे, याद रखना है। और फाहियान इंपॉर्टेंट सवाल है, पांचवी सदी के आरंभ में चंद्रगुप्त द्वितीय या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आए थे, याद रखेंगे, ठीक है। क्लास को एक बार शेयर कर दीजिएगा आप लोग। अगला सवाल, दी गई घटनाओं को उनके कालानुक्रम अनुसार लगाइए। सिंपल सा सवाल है, आपको बताना है कि जो घटना हुआ उसको कालक्रम में सजाना है। तो आप जानते हैं कि सिपाही विद्रोह कब हुआ था, अठारह में हुआ था सिपाही विद्रोह। वास्को डिगामा भारत कब आए थे, चौदह सौ अंठानवे। चौदह सौ अंठानवे में वास्को डिगामा कालीकट बंदरगाह पहुंचे थे, तो चौदह सौ अंठानवे में वास्को डिगामा भारत आए थे। और बाबर, बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की शुरुआत कब हुई थी, 1526 ईस्वी में जो आपका युद्ध हुआ था पानीपत का पहला युद्ध। तो पानीपत का पहला युद्ध 1526 ईस्वी में हुआ था, जिसके द्वारा बाबर ने भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। तो आपका आंसर क्या हो गया, सबसे पहले भारत वास्को डिगामा भारत आए थे वास्को डिगामा चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। तो आपका आंसर होगा दो तीन एक, ठीक है। तो वास्को डिगामा भारत आए थे चौदह सौ अंठानवे में। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की स्थापना और उसके बाद होता है सिपाही विद्रोह, याद रखिएगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, ठीक है। तो क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दीजिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे दूर है? आपको बताना है इनमें से कौन सा ग्रह जो है वो सूर्य से सबसे दूर है। तो फटाफट आंसर करेंगे, इनमें से कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे दूर है। तो आप सभी जानते हैं कि नेपच्यून आपका सही आंसर होगा। नेपच्यून मतलब वरुण, नेपच्यून को वरुण कहा जाता है। तो नेपच्यून या वरुण जो है यह सूर्य से सबसे दूर का ग्रह है, याद रखना है। और नेपच्यून ग्रह का खोज किसने किया आपको पता है? नेपच्यून ग्रह का खोज किया था जोहान गाले ने, याद रखना है। नेपच्यून ग्रह का खोज जोहान गाले के द्वारा किया गया। तो नेपच्यून ग्रह का खोज किसने किया? तो याद रखना है नेपच्यून या वरुण ग्रह का खोज जो है जोहान गाले के द्वारा किया गया है, ठीक है। और नेपच्यून जो होता है यह हरे रंग का ग्रह है। कैसा ग्रह है? हरे रंग का ग्रह है। तो याद रखना है सबसे दूर का ग्रह कौन सा है? नेपच्यून है। और नेपच्यून हरे रंग का, नेपच्यून हरे रंग का ग्रह है, याद रखना है। नेपच्यून जो है हरे रंग का ग्रह है, ठीक है। तो नेपच्यून की खोज जोहान गाले के द्वारा की गई। नेपच्यून या वरुण सूर्य के सबसे दूर स्थित ग्रह है। नेपच्यून जो है हरे रंग का ग्रह है और नेपच्यून ग्रह के चारों ओर अति शीतल मीथेन गैस का बादल पाया जाता है। तो नेपच्यून ग्रह के चारों ओर मीथेन गैस का बादल पाया जाता है, याद रखेंगे। और नेपच्यून का उपग्रह कौन सा है? ट्रिटोन। ट्रिटोन किसका उपग्रह है? तो याद रखना है ट्रिटोन जो है नेपच्यून का उपग्रह है। समझ में आया? तो सबसे दूर स्थित उपग्रह कौन सा है? नेपच्यून, याद रखिएगा। तो क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें और लाभ उठा सकें। अगला सवाल, महासागर में नितल जीवजात बेथोन्स कहाँ पाए जाते हैं? तो आंसर करना है महासागर में नितल जीवजात बेथोन्स कहाँ पाए जाते हैं। तो सही आंसर क्या होगा? At the bottom of ocean, महासागर के तल पर। याद रखना है कि महासागर के तल पर नितल जीवजात यानी बेथोन्स पाए जाते हैं। तो बेथोन्स कहाँ पाए जाते हैं? महासागर में नितल जीवजात या बेथोन्स कहाँ पाए जाते हैं? तो महासागर के तल पर पाए जाते हैं, याद रखिएगा। कौन सा देश सबसे अधिक टिम्बर का उत्पादन करता है? आंसर करेंगे which country produces the most timber. कौन सा देश विश्व में सबसे अधिक टिम्बर का उत्पादन करता है? तो याद रखिएगा ब्राजील। ब्राजील विश्व में सबसे अधिक टिम्बर का उत्पादन करता है। ब्राजील विश्व में सबसे अधिक टिम्बर का उत्पादन करता है, याद रखिएगा। दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? ब्राजील। याद रखिएगा ब्राजील दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है। दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है ब्राजील। याद रखिएगा ब्राजील दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है और ब्राजील विश्व में सबसे अधिक टिम्बर का उत्पादन करता है, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि विश्व का एकमात्र देश कौन सा है जहां से विषुवत एवं मकर रेखा गुजरती है, तो याद रखिएगा ब्राजील विश्व का एकमात्र देश है जहां से, याद रखना इंपॉर्टेंट सवाल है, विश्व का एकमात्र देश है जहां से विषुवत एवं मकर रेखा गुजरती है। विश्व का एकमात्र देश है जहां से विषुवत एवं मकर रेखा गुजरती है? तो याद रखिएगा, ठीक है, विश्व का एकमात्र देश है जहां से विषुवत एवं मकर रेखा गुजरती है। कौन सी, कौन सा देश है? तो ब्राजील। ब्राजील विश्व का एकमात्र देश है जहां से विषुवत एवं विषुवत एवं मकर रेखा गुजरता है। तो ब्राजील विश्व का एकमात्र देश है जहां से विषुवत एवं मकर रेखा गुजरता है। ब्राजील दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है, याद रखिएगा। और ब्राजील की राजधानी ब्राजीलिया है। ब्राजील की राजधानी ब्राजीलिया है। और यहाँ की राष्ट्रभाषा क्या है? तो ब्राजील की राष्ट्रभाषा है पुर्तगाली। ये इंपॉर्टेंट है। तो ब्राजील की राजधानी ब्राजीलिया है और ब्राजील की राष्ट्रभाषा है पुर्तगाली भाषा। पुर्तगाली जो है ब्राजील की राष्ट्रभाषा है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि सबसे बड़ी जीसस क्राइस्ट की सबसे बड़ी मूर्ति कहाँ पे है, तो याद रखना ये इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर आपसे पूछे जीसस क्राइस्ट की सबसे बड़ी मूर्ति कहाँ पे है, ठीक है, तो याद रखना है जीसस क्राइस्ट की सबसे बड़ी मूर्ति कहाँ पे है, ठीक है, रियो डी जेनेरियो ब्राजील में है, ठीक है, सबसे बड़ी मूर्ति। तो विश्व में जीसस क्राइस्ट की सबसे बड़ी मूर्ति कहाँ पे है, तो याद रखना है रियो डी जेनेरियो ब्राजील में, ठीक है। तो जीसस क्राइस्ट की सबसे बड़ी मूर्ति कहाँ पे है? रियो डी जेनेरियो ब्राजील में, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे ब्राजील का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, बार बार ये सवाल पूछा जाता है, ब्राजील का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, तो याद रखिएगा ब्राजील का सबसे बड़ा शहर है साओ पोलो। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है साओ पोलो? क्योंकि आप जानते हैं साओ पालो को क्या कहा जाता है, विश्व का कहवा मंडी कहा जाता है, ठीक है, तो याद रखिएगा साओ पालो, ठीक है। तो याद रखिएगा ब्राजील का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, तो ब्राजील का सबसे बड़ा शहर है साओ पालो। और साओ पालो को क्या कहा जाता है, तो याद रखिएगा साओ पालो, ठीक है, साओ पालो ब्राजील का सबसे बड़ा शहर है साओ पालो। और साओ पालो को विश्व का कहवा मंडी कहा जाता है। विश्व की सबसे बड़ी कहवा मंडी है साओ पालो। समझ में आया? तो विश्व की सबसे बड़ी कहवा मंडी कहाँ पे है? कहवा मतलब कॉफी, ठीक है, तो कहवा मंडी विश्व की सबसे बड़ी कहवा मंडी कहाँ पे है? तो याद रखिएगा विश्व की सबसे बड़ी कहवा मंडी है साओ पोलो ब्राजील में। ब्राजील का सबसे बड़ा शहर है साओ पोलो, याद रखिएगा, ठीक है। तो कौन सा देश सबसे अधिक टिम्बर का उत्पादन करता है? तो याद रखिएगा ब्राजील विश्व में सबसे अधिक टिम्बर का उत्पादन करता है। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है कि सेंटोस बंदरगाह कहाँ पे है, तो याद रखिएगा सेंटोस बंदरगाह कहाँ पे है और ये क्यों फेमस है सेंटोस बंदरगाह? तो सेंटोस बंदरगाह जो है ब्राजील में है, याद रखना, और इसे कॉफी बंदरगाह कहा जाता है। तो आपसे एग्जाम में पूछेगा इनमें से किसे कॉफी बंदरगाह कहा जाता है, तो याद रखिएगा सेंटोस बंदरगाह को कॉफी बंदरगाह कहा जाता है। समझ में आया? सेंटोस बंदरगाह को कॉफी बंदरगाह कहा जाता है। सेंटोस बंदरगाह कहाँ पे है? ब्राजील में है, याद रखिएगा। तो सही आंसर हो गया सबसे अधिक टिम्बर उत्पादन करता है ब्राजील, याद रखिएगा। तो क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें। तो प्लीज सपोर्ट करें क्लास को आप लोग।
अगला सवाल, अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग किस वर्ष में बनाया गया था? आंसर करेंगे in which year was the National Commission for Minorities formed. अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन कब हुआ? अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग की स्थापना कब की गई बताएंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, तो आपको याद रखना है राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम। याद रखिएगा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम कब आया था ये आपको पता है? राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में आया था। ठीक है, याद रखिएगा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना की गई। तो अगर आपसे अधिनियम पूछेगा तो आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई। लेकिन अगर आपसे पूछे किस वर्ष स्थापना किया गया तो आपको याद रखना है उन्नीस सौ तिरानवे। समझ में आया? तो यहां पे 93 कर लीजिएगा। तो आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, अधिनियम कौन सा? उन्नीस सौ बानवे के द्वारा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का गठन वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में किया गया। तो अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग का स्थापना कब किया गया? तो उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में स्थापना किया गया था। कौन सा अधिनियम? तो उन्नीस सौ बानवे अधिनियम के द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई थी, याद रखिएगा। ठीक है, 1993 ईस्वी में पांच धार्मिक समुदाय मुस्लिम, ईसाई, सिख, बौद्ध और पारसी, ठीक है, और जैन समुदाय को भी अल्पसंख्यक वर्ग में शामिल किया गया, याद रखिएगा। और याद रखना है अल्पसंख्यक आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, यह इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है, अल्पसंख्यक आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, सदस्य और अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है, तो तीन साल याद रखना है। ठीक है, तो अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष और सदस्य का कार्यकाल कितना होगा, तीन साल, ये आप याद रखिएगा, कार्यकाल होता है तीन साल। ठीक है, कार्यकाल तीन वर्ष। तो अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में की गई। अल्पसंख्यक आयोग के सदस्यों और अध्यक्ष का कार्यकाल तीन वर्ष होता है, याद रखेंगे। ठीक है, तो यहां पे आपका आंसर हो गया। ऑप्शन के हिसाब से आंसर क्या करेंगे, ऑप्शन नंबर बी 1992। लेकिन आपको याद रखना है अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे। ठीक है, चलिए तो अगला सवाल देखते हैं, इसको आप याद रखिएगा। अच्छा, यहां से और एक सवाल बनता है राष्ट्रीय महिला आयोग। आपको पता है राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब की गई थी? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, रिलेट करके याद रखिएगा। राष्ट्रीय महिला आयोग याद है तो बताएंगे, राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब हुई थी?
तो याद रखना है राष्ट्रीय महिला आयोग जो है महिला सशक्तिकरण को बढ़ाने के लिए, ठीक है, महिला सशक्तिकरण को प्रभावी बनाने हेतु राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में की गई थी। तो अगर आपसे पूछे राष्ट्रीय महिला आयोग का स्थापना कब किया गया, तो उन्नीस सौ बानवे में स्थापना किया गया राष्ट्रीय महिला आयोग का। तो राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना 1992 ईस्वी में किया गया, लेकिन अधिनियम पूछेगा तो अधिनियम 1990 का अधिनियम था, ठीक है। तो राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन जनवरी उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में महिला सशक्तिकरण को प्रभावी बनाने हेतु किया गया था। और अधिनियम पूछेगा कौन सा, तो याद रखिएगा कि राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत, ठीक है। तो राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में की गई थी। अब यहां से एक इंपॉर्टेंट सवाल बनेगा कि राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष कौन थी? पहली अध्यक्ष कौन थी तो आपको पता है, तो बताएं राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष कौन थी? तो श्रीमती जयंती पटनायक, याद रखिएगा, श्रीमती, श्रीमती जयंती पटनायक, ठीक है, श्रीमती जयंती पटनायक, ठीक है। तो याद रखना है कि राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष कौन बनी थी? श्रीमती जयंती पटनायक, याद रखिएगा। और, और राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल भी तीन साल होता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहां से आपका आंसर हो गया अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग 1992 अधिनियम के द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में स्थापित किया गया था। क्लास को एक बार शेयर कर दीजिएगा। अगला सवाल, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? आंसर करेंगे ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र वालों को दिया जाता है, मतलब ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो आप सभी को पता होगा कि भारत में साहित्य का सबसे बड़ा पुरस्कार है ज्ञानपीठ अवार्ड। भारत में साहित्य का सबसे बड़ा पुरस्कार है ज्ञानपीठ अवार्ड, ठीक है। तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे पहला ज्ञानपीठ अवार्ड किनको मिला था, फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्ड किनको मिला था, आपको पता होगा पहला ज्ञानपीठ अवार्ड जी शंकर कुरूप को मिला था। याद रखना है पहला ज्ञानपीठ अवार्ड जी शंकर कुरूप को मिला था। किस भाषा के लिए मिला था? तो मलयालम भाषा के लिए मिला था, पूछेगा तो आपको याद रखना है पहला ज्ञानपीठ अवार्ड जी शंकर कुरूप को मलयालम भाषा में मिला था, ठीक है। मलयालम भाषा के लिए जी शंकर कुरूप को पहला ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था, याद रखिएगा। अब यहां से एक बहुत अच्छा सवाल बनता है कि ज्ञानपीठ अवार्ड पाने वाले पहले हिंदी लेखक कौन है, क्योंकि आप जान रहे हैं इनको तो मलयालम भाषा के लिए मिला था। पहला ज्ञानपीठ अवार्ड जी शंकर कुरूप को मिला मलयालम भाषा के लिए, लेकिन आपसे पूछेगा हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ अवार्ड किनको मिला? आंसर करेंगे हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ अवार्ड किनको मिला? हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ अवार्ड किनको मिला? हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ किनको मिला? तो याद रखना है सुमित्रा नंदन पंत को, ठीक है, सुमित्रा नंदन पंत को। तो याद रखना है सुमित्रा नंदन पंत जी को हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था, ठीक है। कौन सा रचना के लिए? चिदम्बरा के लिए, ठीक है। तो याद रखेगा, ये भी पूछ सकता है, तो याद रखना है चिदम्बरा, हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ अवार्ड सुमित्रा नंदन पंत जी को मिला था चिदम्बरा के लिए, याद रखिएगा। अब आपसे पूछेगा कि हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ अवार्ड सुमित्रा नंदन पंत जी को कब मिला था, तो आपको याद रखना है 1968 ईस्वी में। 1968 ईस्वी में, ठीक है, 1968 ईस्वी में हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा के लिए, याद रखिएगा। 1968 तो आपको याद ही होगा, ठीक है। 1968 में क्या हुआ था इंपॉर्टेंट कुछ, तो आपको पता होगा हरगोविंद खुराना। 1968 में 1968 में कृत्रिम जीन संश्लेषण के लिए डॉक्टर हरगोविंद खुराना जी को चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार मिला था। तो रिलेट करके याद रखिएगा, 1968 में हरगोविंद खुराना को चिकित्सा का नोबेल मिला और 1968 में ही हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था सुमित्रा नंदन पंत जी को, याद रखिएगा, ठीक है। अब आपसे पूछेगा कि ज्ञानपीठ अवार्ड कब से दिया जा रहा है, तो ज्ञानपीठ अवार्ड याद रखना है ये जो है कब से दिया जा रहा है, तो याद रखना है 1965 से। कब से दिया जा रहा है? 1965 से दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है ज्ञानपीठ अवार्ड कब से दिया जा रहा है, 1965 से ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जा रहा है, याद रखिएगा। और 1965 में कब दिया गया है ज्ञानपीठ अवार्ड, तो याद रखना है ये जी शंकर कुरूप को दिया गया था, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे जी शंकर कुरूप को कब दिया गया ज्ञानपीठ, तो याद रखिएगा 1965 में जी शंकर कुरूप को ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया। इसको भी आराम से याद रख सकते हैं। 1965 में आप जानते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ था, तो इसको भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो 1965 ईस्वी से ज्ञानपीठ अवार्ड दिया जा रहा है, पहला ज्ञानपीठ अवार्ड जी शंकर कुरूप को मिला था, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि ज्ञानपीठ अवार्ड पाने वाली पहली महिला, आंसर कीजिएगा ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला का नाम क्या है? ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन है? ठीक है, तो आंसर करेंगे, बहुत अच्छा सवाल है, पूछता है ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला का नाम क्या है, तो बता दें ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला का नाम क्या है, तो आंसर करेंगे। और हिंदी भाषा का ज्ञानपीठ अवार्ड महिला में किसको मिला यह भी आपको बताना है, ठीक है। तो दोनों सवाल का आंसर कीजिए। आशापूर्णा देवी, बिल्कुल सही, याद रखना हिंदी भाषा का, हिंदी भाषा का नहीं है, आशापूर्णा देवी ओवरऑल में है, ठीक है। तो आशापूर्णा देवी याद रखना है, ज्ञानपीठ अवार्ड प्राप्त करने वाली पहली महिला है आशापूर्णा देवी, लेकिन इनको हिंदी भाषा के लिए नहीं मिला था, इनको मिला था बांग्ला भाषा के लिए, ठीक है, बांग्ला भाषा के लिए। तो याद रखना है, अगर आपसे पूछे ज्ञानपीठ अवार्ड पाने वाली पहली महिला, तो ज्ञानपीठ अवार्ड पाने वाली पहली महिला आशापूर्णा देवी बांग्ला भाषा के लिए याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे हिंदी का ज्ञानपीठ पाने वाली पहली महिला, तब आप आंसर करेंगे हिंदी का ज्ञानपीठ पाने वाली पहली महिला, हिंदी का ज्ञानपीठ अवार्ड पाने वाली पहली महिला का नाम क्या है? और ये सवाल बहुत बच्चे गलती करते हैं, इसलिए इसको आप लिख लीजिएगा, क्योंकि ये सवाल आएगा तो हम लोग आंसर जनरली क्या करते हैं, आशापूर्णा देवी, जो कि गलत हो जाएगा। आशापूर्णा देवी ज्ञानपीठ प्राप्त करने वाली पहली महिला है। लेकिन अगर आपसे पूछेगा हिंदी का ज्ञानपीठ अवार्ड पाने वाली पहली महिला, तो याद रखना है महादेवी वर्मा, ठीक है, महादेवी वर्मा। समझ में आया? महादेवी वर्मा, और इनको यामा के लिए मिला है, तो याद रखना है महादेवी वर्मा जी को हिंदी का ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है, ठीक है। तो हिंदी का ज्ञानपीठ पाने वाली पहली महिला कौन है? हिंदी भाषा का ज्ञानपीठ अवार्ड पाने वाली पहली महिला है महादेवी वर्मा। इनको यामा के लिए, यामा के लिए ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था, याद रखिएगा। अब आपको बताना है कि दो हज़ार, 2021 में आपको बताना है कि ज्ञानपीठ अवार्ड किनको मिला है। आंसर करेंगे 2021 में ज्ञानपीठ अवार्ड किनको मिला, 2021 में ज्ञानपीठ पुरस्कार किनको मिला है, नाम पता है आपको तो बताइए। तो याद रखना है दामोदर मोजो, किनको मिला है? दामोदर मोजो, दामोदर मोजो को मिला है 2021 में ज्ञानपीठ अवार्ड, ठीक है, दामोदर मोजो। तो याद रखना है दामोदर मोजो कोंकणी उपन्यासकार हैं, कोंकणी उपन्यासकार, कोंकणी उपन्यासकार हैं, ठीक है। बहुत सारा सवाल देखेंगे तो थोड़ा तेजी से देखेंगे। कोंकणी उपन्यासकार याद रखना है, कोंकणी भाषा के उपन्यासकार हैं दामोदर मोजो, और दामोदर मोजो को 2021 का ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है। और कौन सा ज्ञानपीठ है? संतावनवा, ठीक है। तो याद रखना है संतावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 दामोदर मोजो को मिला है, कोंकणी उपन्यासकार हैं दामोदर मोजो। अगर आपसे पूछे छप्पनवा ज्ञानपीठ किसको मिला, यानी छप्पनवा ज्ञानपीठ 2020 किसको मिला, तो आपको बताना है छप्पनवा ज्ञानपीठ 2020 किनको मिला। तो याद रखना है छप्पनवा ज्ञानपीठ 2020 जो है नीलमणि, नीलमणि फुकान जूनियर को मिला है, नीलमणि फुकान जूनियर को मिला है। तो याद रखिएगा नीलमणि फुकान जूनियर, ठीक है, लिख लीजिएगा अच्छे से, नीलमणि फुकान जूनियर को मिला है छप्पनवा ज्ञानपीठ 2020। तो याद रखना है छप्पनवा ज्ञानपीठ 2020 असम भाषा के कवि, असमिया भाषा के कवि नीलमणि फुकान जूनियर को मिला है। तो छप्पनवा ज्ञानपीठ 2020 नीलमणि फुकान जूनियर। संतावनवा ज्ञानपीठ दामोदर मोजो कोंकणी भाषा के उपन्यासकार, याद रखिएगा। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ज्ञानपीठ अवार्ड साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, याद रखेंगे। तो आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज क्लास को सपोर्ट करें। आप लोग क्लास को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करें और पॉसिबल हो तो क्लास को शेयर करें। अगला सवाल, बहुचर्चित पशुपालन घोटाला निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो आपको बताना है पशुपालन घोटाला का संबंध किस राज्य से है। चारा घोटाला आप लोग जानते हैं, तो बस आंसर करेंगे चारा घोटाला किस राज्य में हुआ था, ठीक है, तो बिहार में हुआ था। तो याद रखना है बहुचर्चित पशुपालन घोटाला किस राज्य से संबंधित है? बिहार राज्य से संबंधित है। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, ठीक है।
निम्नांकित में से किसको क्रिकेट में चाइनामैन कहते हैं? आपको बताना है क्रिकेट में चाइनामैन किसे कहा जाता है। Option A the batsman who attempts to hit a six on every ball, जो बल्लेबाज हर गेंद पर छक्का मारने का प्रयास करे, ठीक है, तो ये तो होगा नहीं। अगला है बल्लेबाज के नजदीक खड़ा वह क्षेत्ररक्षक जो हेलमेट नहीं पहनता है, ये भी गलत है। ऑप्शन सी वह कप्तान जिसके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता, यानी मिस्टर कूल जैसे बोल सकते हैं। अगला है off break ball thrown by a slow left arm bowler, बाएँ हाथ के धीमे बल्लेबाज द्वारा फेंकी गई ऑफ ब्रेक गेंद। आंसर आपको समझ में आ गया होगा। तो पूछा है कि चाइनामैन किसे कहते हैं, तो जनरली चाइनामैन क्या होता है, बॉलर जो है चाइनामैन गेंद फेंकता है, बॉलर जो है चाइना में चाइनामैन गेंद फेंकता है। तो याद रखिएगा बाएँ हाथ के धीमे बल्लेबाज, बाएँ हाथ के स्पिन गेंदबाज द्वारा फेंकी गई ऑफ ब्रेक गेंद को चाइनामैन कहा जाता है। समझ में आया? तो बाएँ हाथ के धीमे गेंदबाज द्वारा, लेफ्ट आर्म के धीमे गेंदबाज द्वारा फेंकी गई ऑफ ब्रेक गेंद को क्या कहा जाता है, चाइनामैन कहा जाता है। तो इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? Central pollution control board comes under which ministry? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ऑप्शन ए सामाजिक कल्याण, option B environment and forest, option C health and family welfare, option D oil and petroleum. तो आसान सवाल है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड किस मंत्रालय के अंतर्गत आएगा? तो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जो है पर्यावरण और वन मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ठीक है, आसान सवाल है। निम्नलिखित में से किस राजनेता को अपने जीवन काल में भारत रत्न प्राप्त हुआ? यानी आपको बताना है कौन से ऐसे व्यक्ति हैं, ठीक है, जिनको अपने जीवन काल में भारत रत्न प्राप्त हुआ, ठीक है। राजीव गांधी जी को भी भारत रत्न मिला है, मोरारजी देसाई को भी भारत रत्न मिलता मिला है, सरदार पटेल जी को भी मिला है, लाल बहादुर शास्त्री जी को भी मिला है। लेकिन यहाँ पूछा क्या गया, ध्यान से देखिएगा, अपने जीवन काल में यानी जीवित रहते हुए, समझ में आया? पूछा है किन को जीवित रहते हुए भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, इन चारों में से वो आपको बताना है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा सवाल है। देखिए ऑप्शन नंबर ए देखते हैं, राजीव गांधी। राजीव गांधी जी को मरणोपरांत भारत रत्न अवार्ड मिला है। याद रखिएगा, राजीव गांधी जी को मरणोपरांत भारत रत्न अवार्ड मिला है उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है। राजीव गांधी जी को उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत रत्न मिला है, लेकिन इनको मरणोपरांत मिला है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को भी उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत रत्न मिला है, लेकिन इनको भी मरणोपरांत मिला है, ठीक है। मोरारजी देसाई को भारत रत्न कब मिला है? तो मोरारजी देसाई को भारत रत्न मिला है उन्नीस सौ इक्यानवे में, लेकिन ये तभी जीवित थे, ठीक है।
जीवित थे मोरारजी देसाई। समझ में आया? ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी ही आपका आंसर होगा, क्योंकि आपसे पूछा है निम्नलिखित में से किस राजनेता को अपने जीवन काल में भारत रत्न मिला, यानी जीवित रहते हुए भारत रत्न मिला। तो ऐसे याद रखना है कि उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में तीन व्यक्ति को भारत रत्न मिला 1991 में। राजीव गांधी जी को मरणोपरांत भारत रत्न मिला। वैसे वैसे भी आपको पता है नाइनटीन नाइनटीन, नाइनटीन नाइनटी वन में इनकी मृत्यु हो गई थी, तो राजीव गांधी को मरणोपरांत भारत रत्न मिला। वल्लभ भाई पटेल जी की, वल्लभ भाई पटेल जी को भी मरणोपरांत भारत रत्न मिला और मोरारजी देसाई को जीवित रहते हुए क्या मिला था? भारत रत्न पुरस्कार मिला था। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। ठीक है, तो किस राजनेता को अपने जीवन काल में भारत रत्न मिला? इन चारों में से मोरारजी देसाई याद रखिएगा। शास्त्री जी को भारत रत्न कब मिला? तो आप जानते हैं, बहुत अच्छा सवाल है। अगर आपसे पूछे मरणोपरांत पहला रत-, भारत रत्न किनको मिला, मरणोपरांत, मरणोपरांत पहला भारत रत्न, तो याद रखना है मरणोपरांत पहला भारत रत्न अवार्ड मिला था शास्त्री जी को। मरणोपरांत पहला भारत रत्न मिला था शास्त्री जी को। पूछेगा कब मिला था शास्त्री जी को, तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। ठीक है, तो याद रखना है शास्त्री जी को उन्नीस सौ छियासठ में भारत रत्न मिला। ठीक है, तो मरणोपरांत पहला भारत रत्न पुरस्कार मिला था लाल बहादुर शास्त्री जी को। लाल बहादुर शास्त्री जी को उन्नीस सौ छियासठ में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आप जानते हैं लाल बहादुर शास्त्री भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे और 2 अक्टूबर को हम लोग शास्त्री जयंती भी मनाते हैं। तो एकदम आराम से याद रखना है कि 2 अक्टूबर को शास्त्री जयंती मनाई जाती है, 2 अक्टूबर को गांधी जयंती और 2 अक्टूबर को शास्त्री जयंती मनाया जाता है। तो 2 अक्टूबर को शास्त्री जयंती मनाया जाता है। और भारत के दूसरे प्रधानमंत्री कौन? तो भारत के दूसरे पीएम थे, ठीक है, भारत के सेकंड पीएम थे लाल बहादुर शास्त्री जी, याद रखिएगा। ठीक है, तो भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री और लाल बहादुर शास्त्री जयंती 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। आप जानते हैं भारत से बाहर मृत्यु किनका हुआ था? तो याद रखना है भारत से बाहर मरने वाले प्रधानमंत्री कौन है? लाल बहादुर शास्त्री, याद रखिएगा। और ताशकंद समझौता आपको पता होगा, ताशकंद समझौता कब हुआ था आपको पता है तो बताएंगे, ताशकंद समझौता कब हुआ था? ताशकंद समझौता कब हुआ था आपको बताना है। ताशकंद समझौता हुआ था 11 जनवरी 1966 को। ठीक है, ताशकंद समझौता हुआ था 11 जनवरी 1966 को, याद रखना है। ताशकंद समझौता हुआ था 11 जनवरी 1966 को। अब अगर आपसे पूछे लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु कब हुई थी, तो शास्त्री जी का मृत्यु भी हुआ था रहस्यमय तरीके से 11 जनवरी 1966 को। ठीक है, तो ताशकंद समझौता शुरू हुआ था 10 जनवरी 1966 को, लेकिन ताशकंद समझौता कंप्लीट हुआ था 11 जनवरी 1966 को। और ताशकंद समझौता हुआ उसके बाद रात में ही शास्त्री जी की रहस्यमय तरीके से मृत्यु हो गई थी। ठीक है, तो याद रखना है ताशकंद समझौता 11 जनवरी 1966, शास्त्री जी की मृत्यु 11 जनवरी 1966। ठीक है, तो यहां पे आपका आंसर क्या हो गया? Which of the following politicians received the Bharat Ratna during his lifetime? Answer होगा मोरारजी देसाई, याद रखिएगा। अब मोरारजी देसाई से क्या क्या इंपॉर्टेंट सवाल बनता है वो आप लिखिए। आपसे पूछेगा सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री कौन बने?
सबसे वृद्ध पीएम कौन थे? मोरारजी देसाई। सबसे वृद्ध पीएम, समझ में आ रहा है? सबसे वृद्ध पीएम कौन? मोरारजी देसाई। और सबसे यंग पीएम बोलेगा तो राजीव गांधी। समझ में आया? सबसे युवा प्रधानमंत्री बोलेगा, जगह कम है, आप समझिए। अगर आपसे पूछे सबसे युवा प्रधानमंत्री तो श्री राजीव गांधी सबसे युवा प्रधानमंत्री थे। और सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री कौन बने? मोरारजी देसाई। पहला सवाल। दूसरा आपको याद रखना है मोरारजी देसाई से कि प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देने वाले पहले व्यक्ति कौन हुए? मोरारजी देसाई। पीएम पद से इस्तीफा देने वाला पहला व्यक्ति, पीएम पद से इस्तीफा देने वाले पहले पीएम या पहले व्यक्ति, तो पीएम पद से इस्तीफा देने वाले पहले व्यक्ति कौन होंगे? तो याद रखिएगा पीएम पद से इस्तीफा देने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? मोरारजी देसाई। ठीक है, तो प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देने वाला पहला व्यक्ति मोरारजी देसाई। सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई। पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? इनसे आठ दस सवाल एग्जाम में डायरेक्टली पूछेगा। पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? तो याद रखना है मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई शुरू में कांग्रेस पार्टी में थे, लेकिन बहुत समय तक भी इनको क्या हुआ, प्रधानमंत्री बनने का मौका नहीं मिला। उसके बाद ये जनता पार्टी को ज्वाइन करते हैं, कांग्रेस पार्टी को छोड़ देते हैं। तो पहला गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई जनता पार्टी से प्रधानमंत्री बनते हैं। ठीक है, तो याद रखना है कि मोरारजी देसाई जनता पार्टी से प्रधानमंत्री बनते हैं, पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। सबसे अधिक दस बार बजट पेश किनके द्वारा किया गया? तो मोरारजी देसाई के समय में मोरारजी देसाई वित्त मंत्री भी बहुत लंबे समय तक रहे थे, तो सबसे अधिक दस बार बजट पेश किया था मोरारजी देसाई ने, याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछे भारत रत्न को बंद किसने किया था? भारत रत्न बंद किया था कब? मोरारजी देसाई ने। मोरारजी देसाई ने भारत रत्न को बंद कर दिया था 1977 ईस्वी में। समझ में आया? 1977 ईस्वी में भारत रत्न पुरस्कार को मोरारजी देसाई ने बंद कर दिया था। उसके बाद 1980 ईस्वी में क्या होता है, मोरारजी देसाई की सरकार गिर जाती है, इंदिरा गांधी फिर से 1980 ईस्वी में प्रधानमंत्री बनती है और फिर से 1980 ईस्वी में भारत रत्न पुरस्कार स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आपसे पूछे भारत रत्न पुरस्कार को कब बंद किया गया, तो भारत रत्न पुरस्कार को मोरारजी देसाई के समय में 1977 ईस्वी में बंद कर दिया गया, लेकिन इनकी सरकार 1980 में गिर गई। उसके बाद इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी और 1980 ईस्वी में भारत रत्न पुरस्कार को फिर से शुरू कर दिया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, और आपसे पूछेगा 1980 में किसको भारत रत्न मिला, एकदम आसानी से याद होगा 1980 में भारत रत्न किनको मिला, तो आप जानते हैं किनको मिला बताइए। इनको नोबेल भी मिला है 1979 में, तो 1979 में नोबेल मिला है और एक साल के बाद इनको भारत रत्न मिला है, मदर टेरेसा। ठीक है, तो याद रखना है 1980 में आपसे क्वेश्चन घुमा के पूछेगा कि पहली, आपसे पूछेगा कि भारत रत्न पुरस्कार को फिर से शुरू होने के बाद, भारत रत्न पुरस्कार पुनः शुरू होने के बाद सबसे पहले किनको मिला, तो याद रखना है मदर टेरेसा जी को भारत रत्न पुरस्कार 1980 में मिला और मदर टेरेसा को 1979 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ठीक है, तो मदर टेरेसा को 1979 में नोबेल, 1980 में भारत रत्न। तो आया समझ में, भारत रत्न पुरस्कार इनके समय में बंद कर दिया गया था। किनके समय में? मोरारजी देसाई के समय में। इसके अलावा मोरारजी देसाई एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिनको भारत रत्न तो मिला ही मिला है और साथ ही साथ इनको पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान पाकिस्तान भी मिला है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछेगा एकमात्र भारतीय व्यक्ति कौन है जिनको भारत और पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिल चुका है। तो इनको भारत रत्न भी मिल चुका है और साथ ही साथ इनको निशाने पाकिस्तान अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो इसलिए भारत के एकमात्र व्यक्ति हैं मोरारजी देसाई जिनको भारत और पाकिस्तान दोनों देशों का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिल चुका है, याद रखिएगा, ठीक है। और इनकी समाधि स्थल का नाम क्या है? अभय घाट। मोरारजी देसाई की समाधि स्थल का नाम क्या है? अभय घाट, याद रखिएगा। ये क्या समाधि स्थल है। मोरारजी देसाई की समाधि स्थल का नाम क्या है? समाधि स्थल अभय घाट, याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो गया मोरारजी देसाई जी को 1991 में भारत रत्न अवार्ड मिला था, उस समय ये जिंदा थे, तो याद रखना है। मोरारजी देसाई को अपने जीवन काल में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज क्लास को सपोर्ट करें। Which of the following is not correctly matched, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो आपको बताना है इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन पढ़ते हैं, option A romancing with life, ठीक है, तो रोमांसिंग विथ लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है आपको बताना है। Option B blossom from the dust, option C Asian drama, option D Lajja. तो आपको इन चारों में से कौन सा गलत दिया है ये आपको बताना है। तो फटाफट आंसर कीजिए, कौन सा स्टेटमेंट यहां पे गलत है, ठीक है। तो देखिए पहला तो रोमांसिंग विथ लाइफ आप जानते हैं देवानंद जी की है, तो यहां पे लिखा ही नहीं है, तो आप इसको लिख लीजिएगा, रोमांसिंग विथ लाइफ देवानंद जी की पुस्तक है, देवानंद जी की पुस्तक है रोमांसिंग विथ लाइफ। अगला ऑप्शन देखिए blossom from the dust, blossom from the dust पुस्तक के लेखक हैं आर के पचौरी, ठीक है, आर के पचौरी ये भी सही है, ब्लॉसम फ्रॉम द डस्ट पुस्तक के लेखक हैं R K Pachauri. Asian drama, Asian drama पुस्तक के लेखक कौन है आपको बताना है, याद है एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? गुन्नार मिर्डल। तो ये गलत दिया हुआ है, तो आपका आंसर क्या होगा? Option number C. Asian drama पुस्तक के लेखक कौन है? तो गुन्नार मिर्डल, याद रखना है एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? गुन्नार मिर्डल। गुन्नार मिर्डल द्वारा लिखित पुस्तक है एशियन ड्रामा, याद रखिएगा। और लज्जा पुस्तक के लेखक कौन है? लेखिका कौन है? तस्लीमा नसरीन। तो याद रखिएगा लज्जा पुस्तक की लेखिका कौन है? तस्लीमा नसरीन। तो यहां पे हम लोग क्या देख रहे हैं, पूछा है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए में छूट गया था, याद रखिएगा रोमांसिंग विद लाइफ पुस्तक के लेखक है Devanand, blossom from the dust पुस्तक के लेखक हैं आर के पचौड़ी, एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक है गुन्नार मिर्डल और लज्जा पुस्तक की लेखिका है तस्लीमा नसरीन। तो यहां पे आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, जो कि गलत दिया हुआ था। तो एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? याद रखिएगा गुन्नार मिर्डल, ठीक है। तो क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें और क्लास का लाभ उठा सकें।
चलिए तो अब अगला सवाल देख लेते हैं, इसको आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। विक्रम सेठ लिखा हुआ है, तो विक्रम सेठ के द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया पता है आपको? विक्रम सेठ के द्वारा, विक्रम सेठ के द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया है बताइए? Suitable boy, a suitable boy पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत ज्यादा पूछा जाता है। तो सूटेबल बॉय पुस्तक के लेखक कौन है? ए सूटेबल बॉय पुस्तक के लेखक है विक्रम सेठ। इसके अलावा पूछेगा गोल्डन गेट पुस्तक के लेखक कौन है? तो गोल्डन गेट पुस्तक के लेखक हैं विक्रम सेठ, ठीक है। तो सूटेबल बॉय और गोल्डन गेट पुस्तक के लेखक हैं विक्रम सेठ, याद रखिएगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज क्लास को सपोर्ट करें। अगला सवाल, which of the following is a member of, यहां पे कुछ छूटा हुआ है तो इनमें से होगा क्या? क्वेश्चन देखिए यहां पे भारत लिखा हुआ है ना, तो इनमें से भारत जो है किसका सदस्य नहीं है? आपको बताना है इनमें से भारत किसका सदस्य नहीं है, ठीक है। तो बताइए भारत किसका सदस्य नहीं है? भारत किसका सदस्य नहीं है, ठीक है। तो आपको बताना इनमें से भारत किसका सदस्य नहीं है। तो बताइए भारत किसका सदस्य नहीं है इनमें से। तो यहां पे आप देखिए सार्क का भारत सदस्य, भारत जो है सार्क का सदस्य है। भारत जो है दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार समझौता का भी सदस्य है और विश्व विश्व व्यापार संगठन का सदस्य भी भारत है। तो भारत जो है इन तीनों देशों का सदस्य है, लेकिन भारत जो है स्वतंत्र राज्यों का राष्ट्रमंडल का सदस्य नहीं है। तो याद रखिएगा Bharat Commonwealth of independent states, देखिए क्या लिखा है इंडिपेंडेंट स्टेट्स, तो कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स का सदस्य भारत नहीं है, याद रखिएगा। बाकी सार्क का सदस्य है भारत, भारत दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार समझौता का सदस्य है और विश्व व्यापार संगठन का भी सदस्य है भारत, याद रखिएगा। तो यहां पे आपका आंसर क्या होगा, ठीक है, तो भारत किसका किसका सदस्य नहीं है? अच्छा क्वेश्चन में ऐसे पूछ सकता है, नहीं है अगर पूछेगा तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगर पूछेगा भारत किसका सदस्य है, ठीक है, तब आप आंसर क्या करेंगे टू थ्री फोर, समझ में आया, यानी ऑप्शन नंबर बी। तो भारत किसका सदस्य है, तो ऐसे करके यहां लिख दे रहे हैं हम ताकि आप देख लीजिए, भारत सदस्य है। तो याद रखना है, पूछेगा अगर भारत सदस्य है तो आप क्या आंसर करेंगे, सार्क का भी सदस्य है, दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार समझौता का भी सदस्य है और विश्व व्यापार संगठन का भी सदस्य, तब आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और अगर पूछे भारत किसका सदस्य नहीं है, तब आप आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब सार्क के बारे में आप जानते हैं कि सार्क का स्थापना कब हुआ है, तो आपको याद रखना है सार्क का फुल फॉर्म होता है the South Asian Association for Regional Cooperation. SAARC का हेडक्वार्टर काठमांडू में है। सार्क का स्थापना उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ है और सार्क का पहला शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ पचासी में ढाका में हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। और अगर आपसे पूछेगा विश्व व्यापार संगठन का स्थापना कब हुआ है, विश्व व्यापार संगठन, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, विश्व व्यापार संगठन का स्थापना कब हुआ है, तो आपको याद रखना है विश्व व्यापार संगठन का स्थापना एक जनवरी उन्नीस को हुआ है। विश्व व्यापार संगठन का स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ है। इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में। ठीक है, तो याद रखिएगा विश्व व्यापार संगठन का हेडक्वार्टर जेनेवा में है और विश्व व्यापार संगठन का स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी एक महारत्न है? आपको बताना इनमें से कौन सा कंपनी एक महारत्न है। तो याद रखना यहाँ पे गलती बहुत किया हुआ है, बी एच ई एल होगा। ठीक है, कौन सा, ठीक है, तो कौन सा महारत्न कंपनी है? तो ऑप्शन नंबर ए भेल। याद रखना है भेल जो है भारत का कौन सा कंपनी है, महारत्न कंपनी में कंसीडर किया जाता है। तो याद रखिएगा B H E L, B H E L जो है महारत्न कंपनी है, याद रखिएगा। सिल्वर सिल्वर कार्प किसकी किस्म है? आपको बताना what type is silver carp. Silver carp क्या है? तो फटाफट आंसर करेंगे सिल्वर कार्प क्या है। तो याद रखना है सिल्वर कार्प मछली है। सिल्वर कार्प क्या है? तो सिल्वर कार्प मछली है, याद रखिएगा। सुमेलित करना है, एक तरफ सूची वन है, संगठन है, दूसरा तरफ उसका मुख्यालय है। तो आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। ठीक है, संगठन और उसका मुख्यालय कौन सा सही है आपको बताना है। तो आप आंसर करेंगे कौन सा सही है, संगठन और मुख्यालय। तो यूनिसेफ, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ है आपको पता होगा। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है बताएंगे। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ठीक है, तो यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। याद रखिएगा यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। आईएफएडी, आईएफएडी का मतलब क्या होता है? आईएफएडी का मतलब होता है, याद रखना है, आईएफएडी का मतलब होता है अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष। आईएफएडी का हेडक्वार्टर है रोम और आईएफएडी का फुल फॉर्म होता है अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष। ठीक है, सीटीबीटी क्या होता है? सीटीबीटी का हेडक्वार्टर वियना में है। सीटीबीटी का हेडक्वार्टर वियना में है। सीटीबीटी का फुल फॉर्म होता है व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन। तो व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन सीटीबीटी का फुल फॉर्म है। सीटीबीटी का हेडक्वार्टर वियना में होता है, मतलब है, याद रखिएगा। बाकी बच गया यूपीवी। यूपीवी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बर्न। बर्न कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि सारा मैच है। तो याद रखिएगा यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? यूनिसेफ का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क, आईएफएडी का हेडक्वार्टर रोम, सीटीबीटी का हेडक्वार्टर वियना, यूपीवी का हेडक्वार्टर बर्न। आया समझ में? तो आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा। ठीक है, अब यहां से देखिए कुछ सवाल आपका पूछ सकता है, जैसे आपसे पूछ सकता है रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर कहां पे है? आपको बताना है रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर कहां पे है। तो याद रखना है जेनेवा। जेनेवा किसका हेडक्वार्टर है? रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर है जेनेवा। इसके अलावा जेनेवा जो है बहुत सारे संगठनों का हेडक्वार्टर है। तो रेड क्रॉस, रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर जेनेवा, गेट का हेडक्वार्टर पूछेगा तो गेट का हेडक्वार्टर भी जेनेवा। ठीक है, गेट का हेडक्वार्टर क्या? तो गेट का हेडक्वार्टर जेनेवा याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे ईईसी, ईईसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा में है। डब्ल्यूसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा में है। ठीक है, तो ये सब आपको याद रखना है। डब्ल्यूसीसी का हेडक्वार्टर जेनेवा याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे यूएनसीटीएडी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? यानी बोल सकते हैं हम लोग संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास सम्मेलन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा में है। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे आपका आंसर समझ में आ गया, सारा मैच था तो वन टू थ्री फोर। यूटोपिया किसकी रचना है? आंसर करेंगे यूटोपिया किनके द्वारा लिखित है, यूटोपिया किनकी रचना है, यूटोपिया किनकी रचना है? तो याद रखिएगा सही आंसर होगा option number A Thomas More. Thomas More की रचना है यूटोपिया। याद रखिएगा यूटोपिया थॉमस मूर की रचना है। एजटेक ईगल अवार्ड किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? आंसर करेंगे एजटेक ईगल अवार्ड किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? फटाफट आंसर करेंगे एजटेक ईगल अवार्ड किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? तो याद रखना है एजटेक ईगल अवार्ड मैक्सिको का सर्वोच्च सम्मान है। कहाँ का सर्वोच्च सम्मान है? तो याद रखना है एजटेक ईगल अवार्ड मैक्सिको का सर्वोच्च सम्मान है। Aztec eagle award, Aztec eagle award Mexico का सर्वोच्च सम्मान है, याद रखिएगा। ठीक है, तो क्या हो गया आंसर? ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी का नाम किसी किसी प्रसिद्ध खेलकूद ट्रॉफी से जुड़ा है? आपको बताना है किस खिलाड़ी का नाम किसी प्रसिद्ध खेलकूद ट्रॉफी से जुड़ा हुआ है। ठीक है, मतलब किस व्यक्ति के नाम पर कोई ट्रॉफी का नाम रखा गया है। ठीक है, तो आप ऑप्शन पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा, बहुत आसान है। तो जनरली आप जानते हैं डेविस, डेविस कप आप लोग नाम सुने होंगे, तो आंसर बताइएगा डेविस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो आपका आंसर क्या होगा? डोनाल्ड डब्ल्यू डेविस। याद रखिएगा डोनाल्ड डब्ल्यू डेविस के नाम पर डेविस कप खेला जाता है। ठीक है, डोनाल्ड डब्ल्यू डेविस के नाम पर डेविस कप खेला जाता है। ठीक है, समझ में आया? डोनाल्ड डब्ल्यू डेविस के नाम पर डेविस कप खेला जाता है। डेविस कप का संबंध किस खेल से है? तो टेनिस में। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखना है, डेविस कप टेनिस में खेला जाता है। टेनिस का प्रमुख ट्रॉफी है डेविस कप, याद रखिएगा। और यहां से आप देख ही सकते हैं, देखिए सर हम्फ्री डेवी, आप जानते हैं वैज्ञानिक थे सर हम्फ्री डेवी, तो ये तो आंसर हो नहीं सकता है क्योंकि खिलाड़ी का नाम पूछा है। समझ में आया? तो याद रखना है कि डोनाल्ड डब्ल्यू डेविस के नाम पर डेविस कप रखा गया है टूर्नामेंट का नाम, और डेविस कप टेनिस से संबंधित टूर्नामेंट है, याद रखिएगा। तो आंसर हो गया option number D Donald W Davis. Donald W Davis के नाम पर डेविस कप रखा गया है। तो अगर आपसे पूछे कि डेविस कप 2021 कौन सा देश जीता है, तो बताइएगा डेविस कप 2021 कौन सा देश जीता है। तो याद रखना है डेविस कप 2021 रूस जीता है। कौन जीता है? रूस जीता। किसको हराया? क्रोएशिया को हराकर। तो ये इंपॉर्टेंट है। फाइनल में कौन हारा? क्रोएशिया। क्रोएशिया उपविजेता रहा, फाइनलिस्ट रहा, तो क्रोएशिया उपविजेता रहा। ठीक है, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा, पूछ देगा आपसे। ठीक है, उपविजेता कौन रहा? उपविजेता, तो क्रोएशिया उपविजेता रहा। तो याद रखना है डेविस कप 2021 कौन जीता? रूस जीता। किसको हराया? क्रोएशिया को हराया। किस खेल से जुड़ा है डेविस कप? तो डेविस कप टेनिस से जुड़, टेनिस से जुड़ा हुआ है, याद रखिएगा। तो डेविस कप 2021 रूस जीता, क्रोएशिया को हराकर, याद रखिएगा। ठीक है, अगला सवाल, मृला, मृणालिनी साराभाई, गलती लिखा है आपसे पूछेगा मृणालिनी साराभाई, ठीक है, मृणालिनी साराभाई, मृणालिनी साराभाई का संबंध किस क्षेत्र से है आपको बताना है। मृणालिनी साराभाई जी का संबंध किस क्षेत्र से है? तो आप लोग पढ़े होंगे, इनसे बहुत सारा सवाल पूछता है। मृणालिनी साराभाई का संबंध किस क्षेत्र से है? तो आप जानते हैं भरतनाट्यम, भरतनाट्यम की कलाकार हैं मृणालिनी साराभाई, ठीक है। तो याद रखिएगा मृणालिनी साराभाई भरतनाट्यम की कलाकार हैं मृणालिनी साराभाई। और भरतनाट्यम तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है, याद रखिएगा भरतनाट्यम, भरतनाट्यम तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। मृणालिनी साराभाई भरतनाट्यम की कलाकार हैं, याद रखिएगा। यामिनी कृष्णमूर्ति भरतनाट्यम की कलाकार हैं, सोनल मानसिंह भरतनाट्यम की कलाकार हैं, मृणालिनी साराभाई भरतनाट्यम की कलाकार हैं, याद रखिएगा। तो मृणालिनी साराभाई भरतनाट्यम की कलाकार हैं, भरतनाट्यम तमिलनाडु का क्या है, शास्त्रीय नृत्य है, याद रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछे कुचिपुड़ी कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है, तो आप जानते हैं कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। फटाफट लिखेंगे क्योंकि बहुत सारा सवाल है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है, याद रखिएगा। कथक उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है, कथक पूछे तो उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है कथक, याद रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछ दे, अगर आपसे पूछ दे ओडिसी, ओडिसी, ओडिसी उड़ीसा का, ओडिसी उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है। मणिपुरी मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य है। मोहिनी अट्टम पूछेगा आपसे, मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम केरल का शास्त्रीय नृत्य है, तो मोहिनी अट्टम याद रखना है, केरल का शास्त्रीय नृत्य है, मोहिनी अट्टम केरल का शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है एक और केरल का है कथकली, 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 ठीक है। तो मोहिनी अट्टम और कथकली कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? तो मोहिनी अट्टम और कथकली केरल का शास्त्रीय नृत्य है, याद रखिएगा। और कथक उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है, याद रखिएगा। और सतारिया या सत्रिया, सत्रिया आसाम का शास्त्रीय नृत्य है, समझ में आया? तो सत्रिया आसाम का शास्त्रीय नृत्य है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है, मोहिनी अट्टम और कथकली केरल का शास्त्रीय नृत्य है, कथक उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है, याद रखिएगा। तो क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दें, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे। जीएसएलवी का पूरा नाम क्या है? आपको बताना है जीएसएलवी का पूरा नाम क्या है, जीएसएलवी का पूरा नाम क्या है? तो आप जानते हैं जीएसएलवी का पूरा नाम क्या है? तो जियो सेट जियो साइनोक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो जीएसएलवी का पूरा नाम क्या है? तो आप जानते हैं जीएसएलवी का पूरा नाम है जियो जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर होगा। जीएसएलवी का फुल फॉर्म होता है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, याद रखिएगा। Answer option number A. किस अभिनेता की आत्मकथा का नाम खुल्लम खुल्ला है? तो आपको बताना है किस एक्टर के बायोग्राफी का नाम खुल्लम खुल्ला, खुल्ला है। तो आप जानते हैं ऋषि कपूर, ऋषि कपूर जी की आत्मकथा का नाम है खुल्लम खुल्ला, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा।
निम्नलिखित में से कौन भारत रत्न से सम्मानित नहीं है? आपको बताना इनमें से कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जिनको भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, इनमें से किन्हें भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया है? ठीक है, तो देखिए भीमसेन जोशी को भारत रत्न मिल चुका है, भीमसेन जोशी जी को, लता मंगेशकर जी को भी मिल चुका है और एम एस सुब्बुलक्ष्मी जी को भी भारत रत्न पुरस्कार मिल चुका है। लेकिन ए आर रहमान को भारत रत्न अवार्ड नहीं मिला है। तो आपको याद रखना है इनमें से किसको भारत रत्न नहीं मिला है, तो ए आर रहमान जी को भारत रत्न नहीं मिला है। ए आर रहमान को मद्रास का मोजार्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मद्रास का मोजार्ट। तो अगर आपसे पूछे मद्रास का मोजार्ट किसे कहा जाता है, तो ए आर रहमान को मद्रास का मोजार्ट कहा जाता है। ए आर रहमान को भारत रत्न नहीं मिला है, याद रखिएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या बनेगा, जैसे कि पूछ सकता है आपसे, यहाँ पे देखिए लता मंगेशकर जी को भारत रत्न कब मिला, तो याद रखना है लता मंगेशकर जी को 2001 में भारत रत्न मिला। कब मिला? लता मंगेशकर को 2001 में भारत रत्न मिला। भीमसेन जोशी को 2008 में भारत रत्न मिला। भीमसेन जोशी को 2008 में भारत रत्न मिला। ठीक है, तो भीमसेन जोशी को 2008 में भारत रत्न मिला, लता मंगेशकर को 2001 में भारत रत्न मिला। एम एस सुब्बुलक्ष्मी को कब भारत रत्न मिला? तो एम एस सुब्बुलक्ष्मी को उन्नीस में भारत रत्न मिला। कब मिला? उन्नीस में। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा, पूछेगा आपसे। तो एम एस सुब्बुलक्ष्मी को उन्नीस में भारत रत्न मिला, याद रखिएगा। लता मंगेशकर को 2001 में भारत रत्न मिला, भीमसेन जोशी को 2008 में भारत रत्न मिला। और लता मंगेशकर के साथ किनको मिला था? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को। तो याद रखिएगा 2001 ईस्वी में लता मंगेशकर और उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को भारत रत्न मिला। समझ में आया? 2001 ईस्वी में लता मंगेशकर और उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। 2008 में भीमसेन जोशी को भारत रत्न मिला। उन्नीस में एम एस सुब्बुलक्ष्मी को भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ए आर रहमान, याद रखिएगा ए आर रहमान को भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया है अब तक। ठीक है, अगला सवाल, यूनेस्को का वैश्विक विरासत स्थल विक्टोरिया हॉल किस भारतीय शहर में स्थित है? तो आप जानते हैं विक्टोरिया हॉल कहां पे स्थित है, तो आप जानते हैं विक्टोरिया हॉल कोलकाता में स्थित है। तो याद रखिएगा यूनेस्को का वैश्विक विरासत स्थल विक्टोरिया हॉल कहां है, तो कोलकाता में है। आंसर ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। भारत निर्माण योजना संबंधित है, आंसर करेंगे भारत निर्माण योजना is related to. Bharat Nirman Yojana किससे संबंधित है? तो याद रखना है भारत निर्माण योजना रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से संबंधित है। ठीक है, भारत निर्माण योजना किससे संबंधित है? तो भारत निर्माण योजना ग्रामीण ढांचागत विकास से संबंधित है। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा। इनमें से कौन सा असत्य है आपको बताना है। ऑप्शन ए, पढ़िए इनमें से कौन सा असत्य है और आपको बताना है आंसर कौन सा सही है। Option A central locomotive factory electric engine, मतलब सेंट्रल लोकोमोटिव फैक्ट्री में बिजली इंजन बनता है। Option B diesel locomotive works में डीजल इंजन बनता है। Option C Tata engineering works में स्टीम इंजन बनता है। और ऑप्शन डी लिखा है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री में इंजन और कोच बनता है। तो आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। ठीक है, तो याद रखना यहाँ पे जो है ऑप्शन नंबर चार जो है गलत है, ठीक है, ऑप्शन चार जो है गलत है। बाकी याद रखिएगा सेंट्रल लोकोमोटिव फैक्ट्री में बिजली इंजन बनता है, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स में डीजल इंजन बनता है और टाटा इंजीनियरिंग वर्क्स में भाप इंजन तैयार किया जाता है। तो आपका सही आंसर क्या होगा, कौन सा गलत है, ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, ठीक है। हैदराबाद अपने संग्रहालय के लिए प्रसिद्ध है, उस संग्रहालय का नाम क्या है? मतलब हैदराबाद में कौन सा म्यूजियम है? तो आप जानते हैं सलार जंग संग्रहालय कहाँ पे है, हैदराबाद में। तो याद रखना है सलारगंज संग्रहालय कहाँ पे है, हैदराबाद में सलार जंग संग्रहालय है। तो अगर आपसे पूछे कि सलार जंग संग्रहालय कहाँ पे है, तो याद रखिएगा हैदराबाद में सलार जंग संग्रहालय है, ठीक है। तो हैदराबाद सलार जंग संग्रहालय के लिए फेमस है, तो सलार जंग संग्रहालय कहाँ पे है, हैदराबाद में है, याद रखिएगा। कोणार्क सम्मान कौन प्रदान करता है? तो आंसर करेंगे कोणार्क सम्मान किसके द्वारा प्रदान किया जाता है, कोणार्क सम्मान किसके द्वारा प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो कोणार्क सम्मान याद रखना है उड़ीसा सरकार के द्वारा किया जाता है। कोणार्क सम्मान उड़ीसा सरकार के द्वारा प्रदान किया जाता है, याद रखिएगा। कोणार्क सम्मान उड़ीसा सरकार के द्वारा किया जाता है प्रदान। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा लता मंगेशकर पुरस्कार पूछेगा, लता मंगेशकर पुरस्कार, लता मंगेशकर पुरस्कार पूछे तो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा लता मंगेशकर सम्मान दिया जाता है, ठीक है। अगर आपसे पूछे मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किशोर कुमार सम्मान, तो किशोर कुमार सम्मान भी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो याद रखिएगा किशोर कुमार सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, लता मंगेशकर पुरस्कार मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, लेकिन कोणार्क सम्मान उड़ीसा सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो कोणार्क सम्मान उड़ीसा सरकार के द्वारा दिया जाता है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा आपका सही आंसर होगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज क्लास को एक बार लाइक कर देंगे। अगला सवाल, पुरस्कार जीतने वाली फिल्म तारे जमीन पर का निर्देशन निम्न में से किसने किया? तो आप जानते हैं तारे जमीन पर फिल्म का निर्देशन आमिर खान ने किया था। तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, तारे जमीन पर का निर्देशन आमिर खान ने किया था। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? आपको बताना है does not match with of the following, इनमें से कौन सही नहीं है? तो पढ़िए और आंसर कीजिए, इनमें से कौन सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो यहां पे देखिए मधुमिता रावत, मधुमिता रावत जो है पोषाहार वैज्ञानिक हैं, बिल्कुल सही, मधुमिता रावत पोषाहार वैज्ञानिक हैं, सही है। Option B Indira Chakravarti, Indira Chakravarti Odisha dancer, गलत है, इंदिरा चक्रवर्ती ओडिशा डांसर नहीं है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा क्योंकि पूछा है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो आपको यहां से याद क्या रखना है, जो जो सही है वही नाम आपको याद रखना है। जैसे मधुमती याद रखना है, मधुमिता रावत क्या है, तो मधुमिता रावत का संबंध है पोषाहार वैज्ञानिक, मधुमिता रावत पोषाहार वैज्ञानिक हैं। इसके अलावा मीरा भाटिया विधिवेता है, ठीक है, मीरा भाटिया विधिवेता है, और साध्वी साधना गृहिणी चिकित्सक हैं, ठीक है। तो ये तीनों स्टेटमेंट आपका सही है, लेकिन गलत कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है।
निम्नलिखित में से भारत का कौन सा स्थल स्मारक यूनेस्को की विश्व सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल है? तो आपको बताना भारत का कौन सा स्थल या स्मारक है इन चारों में से जिसको यूनेस्को की विश्व सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल किया गया है। तो आंसर क्या होगा बताएँगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे याद रखना है, ठीक है, वेल्हा गोवा में चर्च ऑफ कैथेड्रल, यानी कैथेड्रल चर्च जो है सही से यहाँ नहीं लिखा है, आप जानते हैं कैथेड्रल चर्च होगा। कैथेड्रल चर्च कहाँ पे है? गोवा में है। और गोवा में जो कैथेड्रल चर्च है इसे यूनेस्को के द्वारा विश्व की सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल किया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा गोवा में कैथेड्रल चर्च है जिसे यूनेस्को के द्वारा विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए आपको याद रखना है। भारत में वीरता के दो, भारत में वीरता के प्रथम दो सर्वोच्च पुरस्कार हैं। आपको बताना है भारत में वीरता के दो सर्वोच्च पुरस्कार कौन से हैं, आपको बताना है, ठीक है। तो याद रखना है भारत में वीरता के दो सर्वोच्च पुरस्कार हैं, परमवीर चक्र और अशोक चक्र। याद रखिएगा भारत में वीरता के प्रथम दो सर्वोच्च पुरस्कार हैं परमवीर चक्र और अशोक चक्र। तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, परमवीर चक्र और अशोक चक्र भारत में वीरता के प्रथम दो सर्वोच्च पुरस्कार हैं, याद रखिएगा। अगला सवाल आपको यहाँ पे मैच करना है, तो ऑप्शन देखें और आप आंसर करें, इसको मैच करें, ठीक है। माइकल मधुसूदन दत्त, माइकल मधुसूदन दत्त का किस क्षेत्र से संबंध है? तो याद रखना है माइकल मधुसूदन दत्त प्रख्यात कवि हैं माइकल मधुसूदन दत्त, ठीक है। माइकल मधुसूदन दत्त कवि हैं, याद रखिएगा। नंदलाल बोस, नंदलाल बोस चित्रकलाविद हैं नंदलाल बोस। लच्छू महाराज का नाम आप लोग तो जानते ही होंगे, कथक के गुरु हैं, ठीक है। लच्छू महाराज, बिरजू महाराज भी कथक से जुड़े हैं और लच्छू महाराज भी कथक से जुड़े हैं, तो इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। लच्छू महाराज प्रख्यात कथक नृत्य से संबंधित है, याद रखिएगा। और पंकज मलिक याद रखना है, प्रख्यात संगीतज्ञ हैं पंकज मलिक। तो आपका आंसर क्या हो गया? दो एक तीन चार, दो एक चार तीन, है ना, दो एक चार तीन, यानी आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। तो यहां से आपको याद रखना है माइकल मधुसूदन दत्त प्रख्यात कवि, नंदलाल बोस चित्रकलाविद, लच्छू महाराज प्रख्यात कथक, पंकज मलिक प्रख्यात संगीतज्ञ, ठीक है। तो answer option number A. Naidu trophy किस खेल से संबंधित है? आंसर करेंगे नायडू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो नायडू ट्रॉफी का संबंध संबंध शतरंज से है। याद रखिएगा नायडू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो नायडू ट्रॉफी शतरंज से संबंधित है। तो आपका आंसर होगा option number C, Naidu trophy किस खेल से संबंधित है? तो नायडू ट्रॉफी शतरंज से संबंधित है, याद रखिएगा, ठीक है। नायडू ट्रॉफी शतरंज से संबंधित है, याद रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछे पहली महिला ग्रैंड मास्टर का नाम क्या है? पहली महिला ग्रैंड मास्टर, भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर बताइएगा, भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर ग्रैंड मास्टर आप जानते हैं चेस से जुड़ा है तो आपको पूछेगा भारत का पहला ग्रैंड मास्टर तो आप जानते हैं विश्वनाथ आनंद। विश्वनाथ आनंद भारत के पहले ग्रैंड मास्टर हैं। लेकिन अगर आपसे पूछे भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर तो याद रखना विजया लक्ष्मी। ठीक है तो इनका नाम याद रखिएगा। भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर का नाम क्या है? विजया लक्ष्मी। विजया लक्ष्मी जी भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर है। भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर विजया लक्ष्मी और ओवरऑल भारत के पहले ग्रैंड मास्टर हैं कौन? तो आप जानते हैं, नाम बता दीजिए, विश्वनाथ आनंद। ठीक है, तो नायडू ट्रॉफी किससे जुड़ा है? तो नायडू ट्रॉफी याद रखना है चेस से संबंधित है नायडू ट्रॉफी। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है आपको सही है, तो वो आपको बताना है। ठीक है, तो देखिए, भारत तिब्बत सीमा पुलिस का गठन चीनी आक्रमण के बाद हुआ। भारत तिब्बत सीमा पुलिस का गठन चीनी आक्रमण के बाद हुआ, पहला ऑप्शन। दूसरा, सीमा सुरक्षा बल का गठन 1965 में हुआ। सीमा सुरक्षा बल का गठन 1965 में हुआ। तो आपको बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number C, Sardar Vallabh Bhai Patel राष्ट्रीय पुलिस अकादमी उदयपुर में है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन सही है। ठीक है, तो आंसर करें कौन सा स्टेटमेंट सही है। देखिए, पहला ऑप्शन सही है कि भारत तिब्बत सीमा पुलिस का गठन चीन आक्रमण के बाद हुआ था। याद रखिएगा, भारत तिब्बत भारत तिब्बत सीमा पुलिस का गठन चीन आक्रमण के बाद हुआ था। तो अब आपसे पूछ सकता है कि गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। ठीक है, तो आईटीबीपी का गठन कब हुआ था? तो भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी आईटीबीपी। तो अगर आपसे पूछे आईटीबीपी का गठन कब हुआ था, तो याद रखना आईटीबीपी का गठन, भारत तिब्बत सीमा पुलिस का गठन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुआ था चीन के आक्रमण के बाद। तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा, सीमा सुरक्षा बल का गठन उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ, यह भी बिल्कुल सही है, एसएसबी। ठीक है, नहीं एसएसबी नहीं, सीमा सुरक्षा बल है ना, यानी बीएसएफ होगा, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ, यह भी सही है। बीएसएफ का स्थापना कब हुआ? तो याद रखना है बीएसएफ का स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। समझ में आया? पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, आपको याद रखना है। अब यहां से क्या क्या आपको आपको याद रखना है, तो फटाफट देखिएगा। अगर आपसे पूछेगा कि बीएसएफ का स्थापना कब हुआ, तो बीएसएफ अभी हम लोग पढ़ लिए, बीएसएफ का स्थापना कब हुआ? उन्नीस सौ पैंसठ में। बीएसएफ का स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में। आईटीबीपी का स्थापना पूछेगा, आईटीबीपी, ठीक है, आईटीबीपी यानी भारत तिब्बत सीमा पुलिस। तो आईटीबीपी का स्थापना कब हुआ? उन्नीस सौ बासठ में। तो आईटीबीपी का स्थापना उन्नीस सौ बासठ, बीएसएफ का स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ, याद रखिएगा। सीआईएसएफ का स्थापना कब हुआ? सीआईएसएफ का स्थापना हुआ 1969 में। इसी साल इसरो का स्थापना हुआ था, तो सीआईएसएफ का स्थापना 1969 में हुआ, याद रखिएगा। ठीक है, सीआईएसएफ का स्थापना 1969 में। एनएसजी, एनएसजी का स्थापना कब हुआ?
एनएसजी यानी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड बोलते हैं इसे। तो एनएसजी का स्थापना हुआ 1984 में। इसी साल इंदिरा गांधी की मृत्यु हुई थी, याद होगा आपको। तो एनएसजी का गठन हुआ था राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी का गठन 1984 में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। तो एनएसजी का गठन 1984 में, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ का स्थापना 1969 में, बीएसएफ सीमा सुरक्षा बल का स्थापना 1965 में, आईटीबीपी का स्थापना उन्नीस सौ बासठ में, याद रखिएगा, ठीक है। और सीआरपीएफ का स्थापना कब हुआ था? 1939 में। सीआरपीएफ का स्थापना हुआ था 1939 में, याद रखिएगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज क्लास को सपोर्ट करें। अगला सवाल, 2012 में संसदीय चुनावों में म्यांमार में आंग सान सू की के नेतृत्व में किस पार्टी को उल्लेखनीय विजय मिला? मतलब कुल मिला के पूछ रहा है म्यांमार की आंग सान सू की है, तो म्यांमार में आंग सान सू की किस पार्टी की नेता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर करेंगे म्यांमार में आंग सान सू की किस पार्टी की नेता है, तो याद रखना है Aung San Suu Kyi National League for Democracy party की नेता है, ठीक है। तो म्यांमार में Aung San Suu Kyi National League for Democracy party की नेता है, तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा, ठीक है। अगला सवाल, निम्न में से किसे उद्यान कहा जाता है परंतु वास्तव में उद्यान नहीं है? तो एकदम आसान सवाल है, आप जानते हैं कोलकाता का ईडन गार्डन। कोलकाता का ईडन गार्डन क्या गार्डन है? नहीं ना, कोलकाता का ईडन गार्डन क्या है? एक स्टेडियम है, क्रिकेट खेला जाता है, ठीक है, बहुत फेमस स्टेडियम है ईडन गार्डन, ठीक है। तो कोलकाता का ईडन गार्डन क्या है? वास्तव में ये उद्यान नहीं है, ये तो स्टेडियम है, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला सवाल, किस नृत्यांगना को गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर जी ने कथक सामग्री कहकर गौरवान्वित किया था? तो आंसर करना है, कौन सी ऐसी नृत्यांगना है जिनको गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर जी ने कथक सामग्री कहकर गौरवान्वित किया? मतलब कौन सी ऐसी नृत्यांगना है जिनको रविंद्रनाथ टैगोर जी ने, रविंद्रनाथ ठाकुर जी ने कथक सामग्री कहा? ठीक है, तो बहुत अच्छा सवाल है, पूछेगा। सितारा देवी, याद रखिएगा सितारा देवी का संबंध किस क्षेत्र से है एग्जाम में पूछेगा, तो याद रखिएगा सितारा देवी का संबंध कथक नृत्य से है। किस नृत्य से संबंधित है? तो सितारा देवी का संबंध कथक नृत्य से है। पंडित बिरजू महाराज कथक नृत्य से संबंधित हैं, पंडित लच्छू महाराज कथक नृत्य से संबंधित हैं, तो आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। तो कथक नृत्य की कलाकार थी सितारा देवी, और सितारा देवी को रविंद्रनाथ ठाकुर ने कथक सामग्री कहा, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे कथक सामग्री किसे कहा जाता है, तो कथक सामग्री कहा गया है सितारा देवी को। किसने कहा? रविंद्रनाथ टैगोर जी ने कहा, याद रखिएगा, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज क्लास को आप लोग लाइक करें। भारत में पहली बोलती फिल्म थी, यानी भारत का पहला बोलता फिल्म कौन सा है आपको बताना है। तो पहली बोलती फिल्म कौन सी है बताएंगे आप। तो भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी है? तो याद रखना option number B Alam Ara. Alam Ara Bharat की पहली बोलती फिल्म है, ठीक है। तो भारत की पहली बोलती फिल्म का नाम क्या है? आलम आरा। आलम आरा भारत की पहली बोलती फिल्म है, याद रखिएगा।
एक एक संस्कृति की मान्यताओं, मूल्यों एवं प्रथाओं से संबंधित सिद्धांतों को उस उस संस्कृति के दृष्टिकोण से क्या कहा जाता है? तो आंसर करेंगे, एक संस्कृति की मान्यताओं, मूल्यों एवं प्रथाओं से संबंधित सिद्धांतों को उस संस्कृति के दृष्टिकोण से क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा, सांस्कृतिक सांस्कृतिक सापेक्षवाद, ठीक है। एक संस्कृति की मान्यताओं, मूल्यों एवं प्रथाओं से संबंधित सिद्धांतों को सांस्कृतिक सापेक्षवाद कहा जाता है। अमेरिका में National Aeronautics and Space Act कब पारित हुआ था? आंसर करेंगे, अमेरिका में National Aeronautics and Space Act कब पारित हुआ था? तो याद रखना है 1958 में, ठीक है, 1958 में। और इसी साल डीआरडीओ का स्थापना हुआ था, आपको याद होगा, ठीक है। तो डीआरडीओ का स्थापना भी 1958 में हुआ था और 1958 में ही अमेरिका में National Aeronautics Act and National Aeronautics and Space Act पारित हुआ। तो अगर आपसे पूछे अमेरिका में National Aeronautics and Space Act कब पारित हुआ, तो अमेरिका में National Aeronautics and Space Act उन्नीस में पारित हुआ था, याद रखिएगा। तो 1958 आपका सही आंसर हो जाएगा। Indira Gandhi a life in nature पुस्तक के लेखक कौन है? तो आंसर करना है Indira Gandhi a life in nature पुस्तक के लेखक कौन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखना है जयराम रमेश। जयराम रमेश जी के द्वारा लिखित पुस्तक है Indira Gandhi a life in nature. Indira Gandhi a life in nature पुस्तक के लेखक हैं Jairam Ramesh. Indira Gandhi a life in nature पुस्तक के लेखक हैं जयराम रमेश, याद रखिएगा। दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपलब्धि के लिए दिया जाता है? तो आप जानते हैं दादा साहब फाल्के पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है, फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है दादा साहब फाल्के अवार्ड, याद रखिएगा। और दादा साहब फाल्के अवार्ड कब से दिया जाता है? तो 1969 से दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया जा रहा है। तो याद रखना है दादा साहब फाल्के अवार्ड 1969 ईस्वी से दिया जा रहा है और दादा साहब फाल्के अवार्ड फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला बहुत ही महत्वपूर्ण अवार्ड है। तो दादा साहब फाल्के अवार्ड 1969 से फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है, याद रखिएगा। चार साल के लिए निरंतर सबसे शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय खेल पुरस्कार डैश है। तो आपको बताना है चार साल के लिए निरंतर सबसे शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कौन सा राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिया जाता है? एकदम आसान है। देखिए अर्जुन पुरस्कार पूछेगा तो आप जानते हैं अर्जुन पुरस्कार खिलाड़ियों को दिया जाता है। अर्जुन पुरस्कार जो है खिलाड़ियों को दिया जाता है खेल के क्षेत्र में, ठीक है, 1961 से। याद रखना है अर्जुन पुरस्कार 1961 से दिया जाता है खिलाड़ियों को। अगर आपसे पूछे द्रोणाचार्य पुरस्कार तो आप जानते हैं द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल में खेल के टीचर्स को, कोचेस को, समझ में आ रहा है, द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल के प्रशिक्षक को दिया जाता है। तो खेल में प्रशिक्षण के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार 1985 से दिया जाता है। तो याद रखना है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार 1985 से दिया जाता है खेल के टीचर्स को, यानी खेल के प्रशिक्षक प्रशिक्षक को, कोचेस को द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है 1985 से, याद रखिएगा, ठीक है। और अगर आपसे पूछेगा, यहाँ पे देखिए खेल रत्न सही आंसर होगा। पूछा है चार साल के निरंतर, चार साल के लिए निरंतर सबसे शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है, तो आपका आंसर होगा खेल रत्न पुरस्कार, याद रखिएगा। तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, याद रखेंगे, ठीक है। और ध्यानचंद पुरस्कार याद रखना है कि ध्यानचंद पुरस्कार खेलों में जीवन भर की उपलब्धि के लिए दिया जाता है। ध्यानचंद पुरस्कार खेलों में जीवन भर की उपलब्धि के लिए दिया जाता है। जबकि आपसे पूछा है चार साल के लिए निरंतर सबसे शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कौन सा राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिया जाता है, तो याद रखना है खेल रत्न अवार्ड। आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि क्लास अच्छा लगा हो तो प्लीज क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। और साथ ही साथ आप सभी से आग्रह करेंगे कि आप लोग जाते जाते क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और प्लीज क्लास में रेगुलर रहिएगा। किसी भी टॉपिक में दिक्कत होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा। तो इसी के साथ आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे और मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत, जय BSA, धन्यवाद।